हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और अपने क्लास ट्वेल्थ बोर्ड्स की ज़बरदस्त तैयारी कर रहे होंगे। इसी में आपको बहुत मदद करने के लिए मैं One Shot की सीरीज चला रहा हूं और आज हम लोग पहुंच गए हैं चैप्टर नंबर टेन पर, WAVE OPTICS पर। ये One Shot इतना शानदार है कि आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपका लगभग पूरा चैप्टर कवर हो जाएगा, आपके न्यूमेरिकल निकलने लगेंगे। इसमें जो डेरिवेशन इस सिलेबस में आपके हैं वो भी मैं करवाऊंगा, जिससे आप इस One Shot को देखने के बाद बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंस फील करें और काफी क्वेश्चंस आप इससे सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए बात को शुरू करते हैं WAVE OPTICS One Shot का। इससे पहले के One Shot देखने हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक लगा दूंगा, वहां पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। और अगर आप ये चाहते हैं कि फिजिक्स आसान भाषा में समझ में आए, वीडियो देखकर न्यूमेरिकल निकलने लगे, तो झट से Arvind Academy चैनल को Subscribe कर लीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट। आइए बात को शुरू करते हैं। Chapter 10 है WAVE OPTICS और इसमें आपको सारे कॉन्सेप्ट, डेरिवेशन, न्यूमेरिकल मिलने वाले हैं। सारे कॉन्सेप्ट मैं कवर करूंगा आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग। अच्छा, आपको हेल्प करने के लिए मैंने क्या किया है, जो जो मैं सीरीज लेके आ रहा हूं, जैसे One Shot है, पीवाईक्यूज हैं, NCERT सॉल्यूशंस हैं, डेरिवेशंस की सीरीज है, डिटेल्ड वीडियो की सीरीज है, सबके लिंक मैंने एक जगह कर दिए हैं और इसका नाम दे दिया है All Video Library. तो आप इस All Video Library में जैसे ये One Shot है, पीवाईक्यूज है, डेरिवेशंस हैं, NCERT सॉल्यूशंस हैं, प्योर गोल्ड और भी बहुत कुछ है इसके अंदर। आप इसमें जो भी वीडियो देखना चाहें, One Shot का मान लो देखना चाहें तो ये प्ले लिखा है, इस पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा वीडियो। तो आपको समय आपका बचेगा, जो आपको चाहिए अपनी इच्छा अनुसार आप देख सकते हैं। अब ये वीडियो लाइब्रेरी आपको मिलेगी कहां, तो ये आपको मिलेगा इसका लिंक एक तो होम पेज पे Arvind Academy के, ये देखिए ये मोबाइल पर Arvind Academy का होम पेज है, इसको क्लिक करेंगे, पहले वाले ऑप्शन को क्लिक करते ही आप चले जाएंगे वीडियो लाइब्रेरी पर। एक तो ये तरीका है, यानी होम पेज से देखना। दूसरा है लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगा, जैसे आपको हटकर होम पेज ना जाना पड़े, इसी वीडियो में डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके आप देख पावें, ये भी तरीका है। कमेंट सेक्शन वगैरह हर जगह लगा दूंगा। आपको फायदा क्या होगा, कोई टाइम वेस्टिंग नहीं होगी, इजी एक्सेस होगा, जो चाहेंगे वो देखेंगे और ये भी मालूम रहेगा कि अरविंद सर आपके लिए कौन-कौन सी सीरीज लेके आ रहे हैं जो आप देखकर अपना फायदा कर सकते हैं। आपको मदद करने के लिए कि कई बच्चे ऐसा पूछते हैं ना कि भाई इसका पीडीएफ मिल जाए, तो Arvind Academy Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर इसका पीडीएफ मिल जाएगा। लिंक आपका दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर। डिटेल्ड वीडियो की एक सीरीज मैंने बनाई है, शानदार फाड़ू जिसे बोलते हैं, प्योर गोल्ड सीरीज। तो ये प्योर गोल्ड सीरीज है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर WAVE OPTICS के मैंने तीन पार्ट बनाए हैं, बहुत ही कम पार्ट, और ये पहला पार्ट का थंबनेल है। तो टोटल पार्ट्स हैं तीन और टोटल घंटे लगेंगे केवल चार। अगर चार घंटे का आप समय दे देंगे तो ये जो चैप्टर है इसके चैंपियन बन जाएंगे आप, सारे कॉन्सेप्ट सीख जाएंगे, सारे डेरिवेशन सीख जाएंगे, बहुत सारे न्यूमेरिकल कर लेंगे। पावर पैक्ड सीरीज है, कम समय में बहुत कुछ डिलीवर किया गया है। तो जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं प्योर गोल्ड सीरीज को फॉलो कर सकते हैं और कुछ ही समय यानी चार घंटे का वक्त लगाकर धुआंधार परफॉर्मेंस कर सकते हैं। अब इसके आगे की बात चलते हैं। कई बच्चों को डाउट होता है तो वो मुझसे पढ़ना चाहते हैं, तो Arvind Academy app पर शाम को लाइव क्लासेस होती हैं, आप यहां पर मेरे साथ जुड़ सकते हैं। जिस भी प्रकार के डाउट हैं, सर डेरिवेशन ऐसे क्यों कर रहे हैं, डेरिवेशन कितने मार्क्स के आते हैं, ये न्यूमेरिकल, ये सेकंड मेथड क्या लगा दूं, न्यूमेरिकल्स कितने मार्क्स से आते हैं, अभी तक मैंने नहीं पढ़ा, कहां से पढ़ाई शुरू करूं, सर क्या इंपॉर्टेंट है क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, ये सारी चीज जो भी गाइडेंस आपको चाहिए, एक्सपर्टीज मैं आपको डिलीवर करता हूं, जिससे आप सही दिशा में अपनी मेहनत कर पाते हैं। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं वो Arvind Academy app को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लें, उसके store section में जाएं और फिजिक्स द्रोणा बैच और फिजिक्स मैथमेटिक्स का द्रोणा बैच में ज्वाइन कर लें, जहां पर आप मेरे से पढ़ाई बहुत शानदार तरीके से कर लेते हैं। तो physics Drona batch, maths Drona batch में शामिल होइए और मेरे साथ बहुत ही शानदार पढ़ाई कीजिए, सारे डाउट क्लियर कीजिए। चलिए शुरू करते हैं वीडियो, क्योंकि जिस वजह से वीडियो बनाया गया है वो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों हम लोग शुरू करते हैं one shot video for wave optics. सारे टॉपिक्स मैं कवर करूंगा जो आपके सिलेबस में है, डेरिवेशंस भी सारे कराऊंगा इंपॉर्टेंट। तो ये रहा WAVE OPTICS. शुरुआत कर लेते हैं बात की। सबसे पहली बात क्या रहा, Nature of Light. जैसे जैसे साइंस डेवलप होती गई, जो वेरियस थ्योरीज थी लाइट की वो आती चली गई और ये थ्योरी एक दूसरे से बड़ी अलग थी। जैसे न्यूटन साहब ने अपनी एक बुक लिखी थी उसमें ऑप्टिका करके, उसमें कॉस्पुलर थ्योरी ऑफ लाइट की बात की, मतलब लाइट को एक, एक पार्टिकल की तरह डील किया कि एक पार्टिकल है जिसके फॉर्म में वो चलता है। वो पॉपुलर हुई बुक और लोग इस पे काफी उसको एक्सेप्ट करने लगे और उसका क्रेडिट न्यूटन को दिया जाने लगा। उसके बाद देखिए 1675 में ये हुआ, हाइजेंस की थ्योरी आई जिसने बोला कि ना भाई जो लाइट होती है वो वेव नेचर होता है उसके अंदर, वो पार्टिकल नहीं है, वेव के फॉर्म में चलती है। 1678 में इन्होंने ये बात रखी। फिर काफी समय बाद मैक्सवेल साहब आए और 1873 में इन्होंने बोला कि नहीं, जो लाइट है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर की है। इलेक्ट्रिक वेक्टर, मैग्नेटिक वेक्टर होते हैं जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में पढ़ा है, उस नेचर की होती चीजें और आगे बढ़ी और फिर आ गई प्लैंक्स की, Planck's quantum theory. Light travels in small packets called photons. और 1905 में अल्बर्ट आइंस्टाइन ने इसी का सहारा लेकर फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट को सही साबित या उसका एक्सप्लेनेशन दिया, जिससे 1921 में आइंस्टाइन को इसका नोबेल प्राइज मिला। इस सारी बातों को मैं आपसे क्यों कर रहा हूं, यह दिखाने के लिए कि लाइट के पास डुअल नेचर है। कुछ ऐसे फिनोमिना हैं जो हम पार्टिकल नेचर या वेव नेचर दोनों में से कोई मान ले तो प्रूव हो जाते हैं। कुछ हैं जहां पर पार्टिकल नेचर मान के ही प्रूव किया जा सकता है और कुछ फिनोमिना हैं जहां पर वेव नेचर मान के ही प्रूव किया जाता है। तो मैं इसको जरा लिख देता हूं, बड़ा इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी पूछ भी लेते हैं। तो देखिए, अगर मैं लिखूं कि रिफ्लेक्शन, सरल भाषा में रिफ्लेक्शन की बात करूं या फिर रिफ्रैक्शन की बात करूं, तो इस दोनों फिनोमिना को आप एक्सप्लेन कर सकते हैं पार्टिकल नेचर से भी, लाइट का पार्टिकल नेचर, या फिर आप और वेव नेचर, किसी भी नेचर को आप मान लीजिए, उन दोनों से ये साबित कर पाएंगे। लेकिन दूसरी बात अगर आप देखें, अगर आप फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट की बात करें, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट, तो इसको केवल आप साबित कर पा रहे हैं ओनली क्वांटम थ्योरी से, प्लैंक से। तो ओनली पार्टिकल नेचर में मोटे तौर पे लिख देता हूं, पार्टिकल नेचर से ही इसको आप साबित कर पाएंगे, वेव नेचर से इसको साबित नहीं कर पाएंगे। अच्छा, तीसरी बात देखिए, इंटरफेरेंस जो आप पढ़ेंगे, इंटरफेरेंस या डिफ्रैक्शन, और भी कई चीजें हैं जो कोर्स में नहीं है, पोलराइजेशन वगैरह, इसके लिए केवल ओनली वेव नेचर इंपॉर्टेंट है। तो देखिए साबित क्या हुआ, हम लोग अटक क्यों गए हैं यहां पर डुअल नेचर में, कि अभी तक जो साइंस का डेवलपमेंट रहा है वो ये पूरी तौर पे नहीं बता पाया कि भैया ये लाइट पार्टिकल है या वेव है। ये कहता है कभी ये पार्टिकल है, कभी ये लाइट है। यानी लाइट का हमारे पास क्या है बेटा, डुअल नेचर। डुअल नेचर का मतलब कि कुछ फिनोमिना में वो पार्टिकल की तरह बिहेव कर रही है और कुछ जगह वो वेव की तरह बिहेव कर रही है, जैसे मैंने इधर एक्सप्लेन किया। तो ये बात आपके जहन में बड़ी अच्छी तरीके से आ गई होगी। अब चलते हैं, क्योंकि ये जो WAVE OPTICS है इसमें हम जो डिस्कशंस करेंगे वो लाइट के वेव नेचर को लेके करने वाले हैं। तो चलिए, वेव नेचर के लिए जो इंपॉर्टेंट बात आती है पहली, वो आती है वेव फ्रंट। आपके एग्जामिनेशन में वेव फ्रंट की डेफिनेशन बहुत पूछी जाती है, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है कि आखिर वेव फ्रंट कहते किसे हैं। ये लिखी हुई है कि एक मीडियम में वो पार्टिकल्स मीडियम के जो सेम फेज में ऑक्सीलेट करें उसको हम बोलते हैं वेव फ्रंट। तो ये लिखा हुआ है, the locus of all such points oscillating in the same same phase is called wave front. जैसे कि नदी में, तालाब में, आप कोई तालाब है मान लीजिए, पानी भरा हुआ, उसमें आप स्टोन फेंक देते हैं बीच में, तो भंवरे उठती हैं, आपने देखा होगा, एक भंवर ऊंची उठती है, एक नीची उठती है। तो जो भंवर ऊंची उठी है, सर्कुलर उठती है ना, तो ऐसे उठती है, मैं ऐसे डायग्राम बनाऊं तो इसमें जितने भी ऐसे गोला बनता है ना वेव का, छल्ले बनते हैं जितने भी, ये क्रेस्ट हो गया, ये सारा जो है मीडियम का पार्टिकल एक ही फेज में है, तो इसे हम कह सकते हैं वेव फ्रंट, वेव का चेहरा। <laughs> <laughs> वेव फ्रंट। इसी तरह इसको भी कह सकते हो वेव फ्रंट ट्रफ वाले को। तो ऐसे भंवर उठती है ना, जो छल्ले आप देखते हैं किनारों तक आते हैं, तो वो जो भंवर उठी हुई है, वो भंवर जो उठती है उसके सारे पॉइंट्स मिला दो उस समय, सेम फेज में है, तो उसे वेव फ्रंट कहा जाएगा। और फिर वो वेव फ्रंट आगे भी बढ़ता है जो किनारे तक आपके आके दिखाई पड़ता है। तो वेव फ्रंट क्यों इंपॉर्टेंट है, दो लाइन में बड़ा सरल होता है, लेकिन आपके एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, डेफिनेशन ही पूछते हैं what is wave front. तो ये वेव फ्रंट क्या है बता दीजिएगा। यही एग्जाम्पल लिखा है, thus every crest and trough is a wave front, जो मैंने आपको बताया पानी में ढेला ईटा पत्थर फेंकने के बाद जो कहानी उठती है। अच्छा, वेव फ्रंट कई तरह के होते हैं, आपसे पूछ भी लेते हैं ये। चलिए फटाफट देख लेते हैं कि वेव फ्रंट कौन-कौन से तरह के हमारे कोर्स में हैं। तो पहला है spherical wave front. Spherical wave front कब मिलता है? जब कोई पॉइंट सोर्स रहता है, उससे मान लीजिए लाइट की बात कर रहे हैं तो लाइट एमिट होती है, एक बल्ब छोटा सा समझ लीजिए, वो बल्ब के चारों तरफ जो वेव फ्रंट आएगा वो स्फेरिकल होगा। स्फेरिकल मतलब फुटबॉल सी, देखिए छोटी फुटबॉल, बड़ी फुटबॉल, उससे बड़ी फुटबॉल, बड़ी फुटबॉल और बड़ी फुटबॉल, उस तरह का वेव फ्रंट जाएगा। उसके लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी है? पॉइंट सोर्स की। उस फुटबॉल के सेंटर पर बल्ब जल रहा है, तो वेव फ्रंट इस तरह के पैदा होते चले जाते हैं। बड़ी अच्छी बात है। अब दूसरा आता है सिलिंड्रिकल वेव फ्रंट। ये कहां पर पैदा होगा? लीनियर लाइट का सोर्स होना चाहिए। लीनियर सोर्स आप ट्यूबलाइट समझ लीजिए, और भी लीनियर पतला होना चाहिए, जैसे कि स्लिट होती है, एक्सपेरिमेंट में बात करेंगे। स्लिट का मतलब होता है कार्डबोर्ड लीजिए, रेजर ब्लेड से कट कर दीजिए, पीछे बल्ब जला दीजिए, तो एक पतली सी आपके पास सोर्स, जरा सी लाइट आएगी, लेकिन वो वेव फ्रंट कैसा बनाएगी? सिलिंड्रिकल। मोटे तौर पे आसानी से समझने के लिए आप समझ लीजिए पतली सी ट्यूबलाइट है एक, ट्यूबलाइट से जो रोशनी निकल रही है वो क्या है समझने के लिए कि वो एक सिलिंड्रिकल वेव फ्रंट है। तो इसकी एक्सेस पर, ये जो एक्सेस है, यहां पर सोर्स है, ट्यूबलाइट जल रही है और ये सिलिंड्रिकल वेव फ्रंट है। अगला वेव फ्रंट की बात करते हैं, प्लेन वेव फ्रंट। जब हमारा जो स्फेरिकल वेव फ्रंट है जो कि पॉइंट सोर्स से आ रहा था, उससे दूर चले जाएं काफी, तो जो उसका स्फेरिकल नेचर होता है लगभग फ्लैट हो जाता है। आप सोचेंगे अरे ये कैसे? अरे भाई बिल्कुल ऐसे, धरती भी तो स्फेरिकल मोटे तौर पे समझ सकते हैं आप, लेकिन जहां हम खड़े हुए हैं, जिस घर में आप जहां पर हैं, वो कोई टेढ़ा सरफेस थोड़ी है, फ्लैट ही तो है। तो जब किसी स्फेरिकल सरफेस का रेडियस बढ़ जाता है, आप समझिए ये कोई स्फेरिकल सरफेस है और इसका बहुत बड़ा रेडियस कर दें तो इतना पोर्शन लेंगे तो लगभग फ्लैट। अगर तो यहाँ पे बोर्ड पे और बड़ा बना नहीं पा रहा हूं, वरना आप रेडियस बढ़ाते चले जाएंगे तो ये पोर्शन क्या हो जाता है, लगभग फ्लैट। तो वो प्लेन वेव फ्रंट मिलने लगते हैं, जैसा कि फोटो आपको बनाया गया है। ठीक, ये सब पता होना चाहिए, एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है आपसे। अब क्या होता है, Ray of Light किसे कहते हैं? जो वेव फ्रंट होता है उसकी परपेंडिकुलर, जैसे मैंने प्लेन वेव फ्रंट देखिए बनाया ऐसे, अब इसमें इसके परपेंडिकुलर आप इस डायरेक्शन में भी रे को खींच सकते हैं, और इसके इस डायरेक्शन भी नॉर्मल परपेंडिकुलर डायरेक्शन की बात कर रहा हूं, रे नंबर टू, ठीक। लेकिन कौन सा हम रे एक्सेप्ट करते हैं? जिस डायरेक्शन में वेव प्रोपोगेट हो रही है। अगर वेव इस डायरेक्शन में प्रोपोगेशन कर रही है, प्रोपोगेशन का मतलब चलना, तो रे जिस डायरेक्शन में चल रही है उस रे को हम मानते हैं, इसको नहीं बनाते हैं। तो हमारी रे क्या हो गई? वेव। और ये क्या है? This is a wave front, wave front. तो वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रे चलती है in the direction of propagation of the wave, in the direction of wave के चलने की दिशा में। समझ में आया? रे जो है वो वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर रहेगी और उसकी दिशा कौन सी रहेगी? जिस दिशा में वेव चल रही है उसे रे बोलते हैं। अब रे से हम सीखते क्या हैं? इंपॉर्टेंट बात क्या है कि रे की ही डायरेक्शन में वेव एनर्जी कैरी करती है। भाई रे की ही डायरेक्शन में एनर्जी लेके जा रही है, रे हमेशा परपेंडिकुलर होती है वेव फ्रंट के। और तीसरी बात कि अगर हमें यह निकालना हो कि एक वेव ए पॉइंट से बी पॉइंट तक पहुंचने में कितना वक्त ले रही है, तो रे की स्पीड से निकाल लेते हैं। रे जिस डायरेक्शन में जा रही है इसे भी उसी डायरेक्शन में, उस डायरेक्शन उसमें लगने वाला जो समय है उससे हम कैलकुलेट कर लेते हैं कि इस वेव को कितना समय लगा है। ये तीनों बातें यहां लिखी हैं जो मैंने आपको आसानी से समझा दी हैं। तो ये बात आप समझ गए होंगे। कुछ डायरेक्शंस बना देते हैं रे के वेव फ्रंट को लेते हुए। जैसे ये प्लेन वेव फ्रंट देखिए तो ये रे है, ये रे अगर हमारे पास आ चुकी तो इसका क्या मतलब है बेटा कि प्रोपोगेशन ऑफ द वेव किधर है? रे की ही डायरेक्शन में। प्रोपोगेशन मतलब चलने की दिशा, है ना। ये देखिए ये क्या कन्वर्जिंग स्फेरिकल वेव फ्रंट, ये वेव फ्रंट है लेकिन कन्वर्ज हो रहा है, तो इसकी परपेंडिकुलर डायरेक्शन में आपने इसकी रे बना दी। ये देखिए डाइवर्जिंग स्फेरिकल वेव फ्रंट है, है तो स्फेरिकल लेकिन ये उधर की तरफ जा रहा है, तो ये पॉइंट सोर्स से रे निकल रही, तो ये रे का डायरेक्शन है, हमेशा ये परपेंडिकुलर रहेगा। देखिए ये पकड़े रही है वेव फ्रंट की, this is the necessary condition, हमेशा हर वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर, ठीक, और चलने की दिशा में। बहुत अच्छी बात। अब आ जाते हैं इसके, इस वेव थ्योरी के आत्मा पर। <laughs> इसकी आत्मा कौन है? Huygens principle. Huygens principle is the fundamental या soul of the chapter. Wave theory का जो बेस है पूरा हाइजेंस थ्योरी पर टिका हुआ है। हाइजेंस थ्योरी क्या है अभी हम सीखते हैं, बहुत ही सरल थ्योरी है और हमको ऐसा ये बताती क्या है, जैसे हम समझे क्या, ये हाइजेंस थ्योरी हमको ये बताती है कि वेव फ्रंट, ये देखिए यहां पर कि जो वेव फ्रंट होता है वो कैसे किसी मीडियम में आगे बढ़ता है। वेव फ्रंट समझ चुके हैं, वेव फ्रंट किसी मीडियम में, मान लो पानी में चल रहा है लाइट, तो पानी में वेव फ्रंट आगे कैसे बढ़ेगी इसकी जानकारी हमको हाइजेंस प्रिंसिपल देता है। और यही हमारा सोल, आत्मा, फंडामेंटल बेस है वेव थ्योरी का। ये समझ में आना चाहिए, बहुत ही सरल सा ये प्रिंसिपल है। ये क्या बोलता है कि जो भी सेकेंडरी वेव्स पैदा हो रही हैं, एक वेव फ्रंट आ गया, उससे अगली वेव फ्रंट बनेगी, तो जो भी पॉइंट अगला सेकेंडरी सोर्स होगा, वेव फ्रंट जो बनेगी अगली, उस पे पड़ने वाले सारे पॉइंट सेकेंडरी डिस्टर्बेंस का काम करेंगे। जो भाई एक वेव फ्रंट मान लो ऐसे चल रही है, आगे बढ़ी, ये पहले वाली थी नंबर वन और ये रही नंबर टू, तो इस पे जो भी पॉइंट हैं, तीन बनाए हैं, होंगे तो इनफाइनाइट, ये पॉइंट्स क्या काम करेंगे? सेकेंडरी डिस्टर्बेंस का काम करेंगे। और इस डिस्टर्बेंस से फिर हर दिशाओं में, यानी स्फेरिकल समझ लीजिए, हर दिशाओं में वेव फ्रंट रिलीज करेंगे और चलने की दिशा में, जिस डायरेक्शन में वेव, जिस डायरेक्शन में वेव चल रही है उसी की डायरेक्शन में अगला कदम या अगले पॉइंट पर वेव फ्रंट पहुंचेगा। ये ये बोलता है। तो ये देखिए यहां पे लिखा हुआ है each point of the wave front, ये जो wave front number one, wave front number two, इस वेव फ्रंट का, यहां तो था ही, इस वेव फ्रंट का हर पॉइंट सेकेंडरी डिस्टर्बेंस का काम करता है। और इससे जो wavelets emanating from these points, यानी इससे जो वेवलेट्स निकलती हैं, वेव फ्रंट बनाने के डिस्टर्बेंस जो निकलता है, स्प्रेड आउट होता है in all direction with the speed of the wave. हम लाइट की बात कर रहे हैं तो ये समझ लीजिए लाइट की स्पीड से चारों दिशाओं में डिस्टर्बेंस फैल जाता है। चारों दिशाओं का मतलब हो गया फुटबॉल टाइप का, स्फेरिकल इन नेचर। और जिस दिशा में चीजें बढ़ रही होती हैं, वेव बढ़ रही होती है, उस दिशा में अगला हम क्या करते हैं, जो भी डिस्टर्बेंस, ये जो कॉमन एनवेलप आ जाता है, टेंजेंट खींच देते हैं, जो भी अगले डिस्टर्बेंसेस का कॉमन टेंजेंट होता है। अभी मैं समझाऊंगा, ऐसे हवा में बोलूंगा तो पकड़ नहीं पाएंगे आप। तो उससे हम पता कर लेते हैं नई वेव फ्रंट कैसे है। तो यहां मैं आपको ये दिखाने, बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हम ए पॉइंट से बी पॉइंट अगर जा रहे हैं तो नई वेव फ्रंट कैसे बनाएंगे बी पॉइंट पर, क्योंकि यही तो ये बताता है हाइजेंस प्रिंसिपल कि भाई ए से बी कैसे जाओगे, कैसे चलती है वेव फ्रंट। तो आइए इस बात को मैं समझाने की, अच्छा एजम्पशन पहले डिस्कस कर लेते हैं फिर बात करते हैं। ये कहानी हाइजेंस प्रिंसिपल की। तो हाइजेंस प्रिंसिपल का जो एजम्पशंस हैं वही हाइजेंस प्रिंसिपल हैं कह लीजिए। ये तीन में मुख्य बातें हैं हाइजेंस प्रिंसिपल के अंदर, सेकेंडरी वेवलेट्स की जो थ्योरी है। Each point on a wave front acts as a fresh source of new disturbance called secondary waves or wavelets. यानी जो each point जो wave front पर है वो secondary source का काम करेंगे और नई wave front को जन्म देंगे। The secondary wavelets spread out in all direction with the speed of light in the given medium. हम लाइट की बात कर रहे हैं तो वो किस स्पीड से चलती हैं, जो डिस्टर्बेंसेस चलेंगे या सेकेंडरी वेवलेट्स चलेंगी वो चलेंगी लाइट की स्पीड से। तीसरी बात, the new wave front at any later time, कोई नया वेव फ्रंट हमको चाहिए टी टाइम बाद, तो वो कैसे मिलेगा हमको? Is given by the forward envelope. Envelope का मतलब है tangential surface in the forward direction. एक टेंजेंशियल सरफेस, अभी दिखाता हूं फोटो आपको, of the secondary wavelets at that time. T time बाद जो सेकेंडरी वेवलेट्स बनी हैं उनका कॉमन टेंजेंट यानी एनवेलप, फॉरवर्ड एनवेलप, वो कहलाता है सेकेंडरी वेव फ्रंट। अब ये हम समझने की कोशिश करते हैं कि अगर किसी पॉइंट पर सपोज करिए, अब हम हाइजेंस प्रिंसिपल को ही एक्सप्लेन कर रहे हैं और ये बता रहे हैं कि वेव फ्रंट एक मीडियम में कैसे आगे बढ़ती हैं। तो ये मान लीजिए एग्जाम में पूछा भी जा चुका है, ये एक स्फेरिकल वेव फ्रंट ले लेते हैं, प्लेन भी ले सक-, ले, ले, ले सकते हैं। यहां पर ये इसका सोर्स हो गया कुछ, आपको बताया था ना कि ये जो वेव फ्रंट्स होते हैं यहां पर इसके सोर्स हो जाएंगे। इस पॉइंट को हम बोलते हैं ए बी। अब ये जो सोर्स हैं, मैं इसको ए बी सी डी लिख देता हूं, A B C D E, ये पॉइंट्स मान लिए हमने, जो इस वे, ये वेव क्या है, वेव फ्रंट, और ये पॉइंट्स सेकेंडरी डिस्टर्बेंस का काम कर रहे हैं। अब यहां से डिस्टर्बेंस निकलेगा और चारों दिशाओं में फैलेगा। मान लेते हैं कि इस, इस वाले मीडियम में वेलोसिटी स्पीड की सी है और टी टाइम बाद हम निकालना चाहते हैं। We want to plot a new wave front after time T. आप समझ गए ना, नई वेव फ्रंट तो हमारे पास ए बी अभी है, अब टी टाइम बाद नई वेव फ्रंट कहां होगी, ये हमारा ऑब्जेक्टिव है पता करने का। तो आप देखिए यहां से जो डिस्टर्बेंस निकलेगा वो चारों दिशाओं में ऐसे फैलेगा, लेकिन जब फैलेगा उसकी रेडियस कितनी होगी, टी टाइम में दूरी कवर करेगा C into T, distance covered in time t is equal to speed is equal to distance upon time. तो distance is equal to speed into time, speed c ले, ले ली है हवा या वैक्यूम में। अब यहां पे आप ऐसे इसके गोले बना लेंगे, ऐसे गोले में सही नहीं बना पा रहा हूं, आप इसको थोड़ा अच्छी तरीके से बना लेंगे गोले, इसको सेंटर रखते हुए ऐसे गोला गोला खींच दीजिए। देख पा रहे हैं आप मैं क्या कर रहा हूं, ये जो गोला खींचा है हमने, इसका ये रेडियस कितना है, सीटी के बराबर, दिस इज सीटी, ये सब सीटी है।
ठीक, ये सारा सीटी है, आप जैसा देख पा रहे हैं, ऐसे ऐसे सीटी सीटी, ये सीटी सीटी खींचा आपने। अब इसका जो नया वाला कॉमन टेंजेंट है, यानी इस पॉइंट से ये इन सब का टेंजेंट ऐसे खींच दो, ये जो खींचो, हाथ हिल रहा है, बाकी आप समझ पाए होंगे, ये ब्लू कलर की जो लाइन आई है ये हमारी क्या हो गई, न्यू वेव फ्रंट, जिसे आप सी और बाद में डी कह सकते हैं। और ये पॉइंट ई है तो इसे ई डैश कह दीजिए, डी है तो डी डैश, सी है तो C dash, B dash, A dash. और ये क्या है, new wave front, wave front after time T. बात समझ में आए कि आप टी टाइम बाद नया वेव फ्रंट चाहते हैं तो जो वेव फ्रंट है उससे सी इंटू टी डिस्टेंस यानी रेडियस मानकर आप स्फीयर खींच दीजिए। ये स्फीयर है, सर्किल बनाए हैं, टू डी में बात कर रहे हैं, लेकिन है तो ये स्फीयर हर दिशा में। और जिस डायरेक्शन में वेव चल रही है वहां पर नए गोलों का हमने क्या किया, common tangent, this is a common tangent, इसी को बोलते हैं फॉरवर्ड एनवेलप, जो भाषा लिखी थी। मतलब क्या है, इन गोलों का जिस दिशा में वेव चल रही है उस दिशा में कॉमन टेंजेंट। तो this will be a new wave front after time T. और ये जो डायरेक्शन है ए ए डैश, क्योंकि ये देखिए 90 पर है, क्योंकि ये कॉमन टेंजेंट है ना, तो जो रे है वो रे या जो एनर्जी आपकी जो मूव कर रही है वेव की, उसका डायरेक्शन क्या है, वो डायरेक्शन है ए ए डैश, वो डायरेक्शन है बी बी डैश, वो डायरेक्शन है सी सी डैश, वो डायरेक्शन है डी डी डैश, वो डायरेक्शन है आपका ई ई डैश। तो ये रे का डायरेक्शन है या एनर्जी मूव करने का डायरेक्शन है। तो हाइजेंस प्रिंसिपल यही बताता है। क्या बताता है, फिर से मैं आपके दिमाग में घुसेड़ना चाहता हूं। हाइजेंस प्रिंसिपल वेरी इंपॉर्टेंट, बताता क्या है, किसी मीडियम में वेव फ्रंट कैसे चलती है। मतलब अभी वेव फ्रंट है तो टी टाइम बाद वो वेव फ्रंट कहां होगी, ऐसे हमने बना लिया कहां होगी। ये बनाने को भी आ जाता है, लिखने को भी, सारा मैंने प्यार से आपको समझा दिया है। और यहां पर देखिए यही बात पीछे आगे लिखी होगी, ये देखिए, ये यहाँ पे स्फेरिकल एक वेव फ्रंट आपके सामने चर्चा में लाई गई है, ये प्लेन वेव फ्रंट है, दोनों में फंडा, ये, ये तो और ही आसान है, ये मतलब इस तरीके से बनाया गया है। और ये तीनों पॉइंट जो मैंने आपको समझाया है ये यहां पे लिखा है, समझ गए आप? तो अगर आपको एग्जामिनेशन में आ जाए कि हाइजेंस प्रिंसिपल क्या होता है तो आप वो लिख दीजिएगा थ्योरी केवल। अगर ये आ जाए कि एक्सप्लेन कीजिए एक वेव फ्रंट से दूसरा वेव फ्रंट टी टाइम बाद कहां बनेगा, तो इनमें से कोई भी डायग्राम पकड़कर जो मैंने बताया है वही डायग्राम पकड़कर आप उसको बना देंगे और उसका एक्सप्लेनेशन चार छह दस लाइनों में लिख देंगे, बात खत्म हो जाएगी। मेरे ख्याल से आप इस बात को पकड़ पाए हैं। अब अगली चीज हम लोग करने वाले हैं जो कि अगेन वेरी इंपॉर्टेंट है। अब ये इतनी इंपॉर्टेंट है कि ये हम लोग क्या करेंगे, रिफ्लेक्शन या रिफ्रैक्शन को वेव थ्योरी से एक्सप्लेन करने वाले हैं। वेव थ्योरी जहां भी आती है वेव फ्रंट की बात होने लगती है। तो ये दोनों में से एक प्रूफ कह लीजिए कि आप प्रूफ कीजिए रिफ्लेक्शन को या रिफ्रैक्शन को with the help of wave theory. ये हर साल कोई एक इसमें से आता आता है, या तो आएगा रिफ्लेक्शन को प्रूफ करके दिखाओ या रिफ्रैक्शन को करो। तो this is very important for you, very very important. बात समझ गए आप? इसको अच्छे से समझ लीजिए। ये पहला वाला केस लिया गया है जहां पर हम बात कर रहे हैं रिफ्लेक्शन की। तो इस रिफ्लेक्शन को जो फोटो बना है इसकी जगह मैं फोटो बना के आपको दिखाता हूं और angle I is equal to angle R proof कर देंगे तो रिफ्लेक्शन प्रूफ हो जाएगा। तो कैसे बनता है, यहां की जगह मैं एक नया फोटो ड्रॉ कर रहा हूं जिससे आपको ज्यादा समझ में आए। मैं एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस ले रहा हूं, यहां पर ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है, शीशा रख दिया, मिरर सपोज करिए। एक सरलता के लिए एक प्लेन वेव फ्रंट ली और प्लेन वेव फ्रंट इसके ऊपर फॉल करा रहे हैं। मान लीजिए प्लेन वेव फ्रंट आपकी इस तरीके की है, ये वेव फ्रंट है प्लेन, ये क्या है, incident wave front, incident plane wave front, plane wave front. अब हमको ये पता है कि इस वेव फ्रंट के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रे चलती है, तो मैं इसमें रे भी बना दूंगा जैसे बात पकड़ पाऊं। तो ये मैं रफ स्केच कर रहा हूं, ये बना दी रे आपने, और यहां पे एक नॉर्मल भी खींच देते हैं, ठीक। अब ये जो ये इसको नाम दे दो एस और इस पॉइंट को नाम दे दो बी, इस सरफेस को नाम दे दो एक्स और पूरी सरफेस है वाई। अभी ट्रायंगल एंगल लेना होगा इसलिए इस नॉर्मल को आप एन कह दो, कोई दिक्कत की बात नहीं। अब देखिए एक मैंने रे ये ली थी, रे नंबर वन, एक रे और लेते हैं, कोई भी रे ले सकते हैं, एक रे ले रहे हैं जो ऐसे ले लेते हैं, दिस इज आल्सो परपेंडिकुलर। अब ये जो फॉल करेगी रिफ्लेक्टिंग सरफेस पे, इसने तो बी पर स्ट्राइक किया, ये ऐसे सीधे आएगी और ये यहां पर हिट करेगी। इस पॉइंट को ले लीजिए सी, ऐसे हिट की। अब देखिए यहां पे कलाकारी क्या है कि ये एक ही मीडियम में सारा काम हो रहा है। इस पॉइंट को कह दीजिए ए, अभी जरूरत पड़ेगी नामकरण की। ये वेव फ्रंट पड़ी, इसने हिट किया और ये जो, ये जो रे आ रही थी इसने सी पर हिट किया और सी पर हिट, ये ए से सी जाने में इसने टाइम लिया टी। भाई चला, कुछ दूरी चली तो कुछ टाइम लगा, मान लेते हैं ये दूरी तय करने में इसको टाइम लगा टी। तो टी टाइम टेकन, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, टू कवर एसी डिस्टेंस, जिससे कि आप बातों को कंफ्यूज ना। अभी डिस्टेंस कितनी होगी, देखिए डिस्टेंस हो जाएगी सी इंटू टी। भाई ये एसी डिस्टेंस क्या है, तो एसी डिस्टेंस क्या रही, Speed equal to distance upon time, distance speed into time. ये रहा सी टी। अगर कोई मीडियम ले रहे होंगे तो v इंटू टी लिख दीजिएगा, वरना सी टी लिखने में कोई बुराई नहीं। तो ये ए सी जो डिस्टेंस रहा वो आपका सी टी हो गया, आप ये जान गए। अब जिस टाइम में ये यहां से यहां पहुंचा है उस टाइम में ये जो पॉइंट है ये रिफ्लेक्ट हुआ है यहां से, तो ये कहां पहुंचा है, ये मुद्दा खड़ा हुआ। तो इस मुद्दे को हम लोगों ने क्या किया, यहां से आपने एक स्फेयर खींचा, खैर नीचे तो कुछ है नहीं, हेमी स्फेयर खींच लो। तो हेमी स्फेयर खींचा जिसका रेडियस लिया हमने सीटी के बराबर। भाई जितना डिस्टेंस इसने ट्रेवल किया, जब ये हिट किया था उसके बाद ये आगे बढ़ गया होगा। तो आप एक डिस्टेंस मैं खींच ली, एक स्फेयर खींच लीजिएगा, हेमी स्फेयर। मैं पहले रे बना रहा हूं या पहले हेमी स्फेयर ही बना लीजिए, ऐसे मान लीजिए, कलर बदल लेता हूं पीला। ये कुछ आपने ऐसा किया, यहां पर एक हेमी स्फेयर ऐसे खींचा। ये हेमी स्फेयर बेसिकली ऐसे खींचोगे आप, इतना बनाने की जरूरत नहीं, नीचे भी ऐसे रफ डायग्राम बना रहे हैं। अब इससे ये जो, ये देखिए ये जो रे है, यहां से आप एक टेंजेंट खींच दीजिए इसका ऐसे, और ये जो हो जाएगी ये रे हो जाएगी, क्योंकि ये इस हेमिस्फेयर का रेडियस है जो कि 90 पर होगा। ये रे आपकी क्या की इस डायरेक्शन में रिफ्लेक्ट हो गई, और नया वाला वेव फ्रंट, अब ये पॉइंट आप लिख लीजिए डी, और यहां से ये जो नई वेव फ्रंट है इसके लिए 90 था, यहां से भी 90 बनाते हुए एक रे ऐसे खींच दीजिए। तो this is a new wave front. मैं फिर व्हाइट कलर लेता हूं। ये डायग्राम प्लॉट हो गया है। सीडी क्या है हमारी रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट, मैं इसको यहां लिख देता हूं रिफ्लेक्टेड वेव फ्रंट, है ना। आपको अच्छे से समझ में आया इसलिए बिल्कुल मैंने निचोड़ दिया है। अब यहां पर आप क्या करें, एक नॉर्मल खींच लीजिए ऐसे। इस नॉर्मल को हम एन डैश कह देते हैं। मेरे ख्याल से काफी कोई जरूरत पड़ी और चीजों लेने की तो ले लेंगे। अब देखिए यहां पर अगर मैं एंगल आई ले लूं ये, तो ये देखिए यहां से यहां तक 90 है, तो ये 90 माइनस आई, तो ये भी 90 है, तो 90 माइनस आई घटाओगे तो this angle will become I. ध्यानपूर्वक सेम फंडा यहां लगा दो। अगर ये एंगल मैं ले रहा हूं आर, तो ये देखिए इस पीले वाले में ये 90 माइनस are, ये फिर 90 है, तो 90 माइनस are घटाओगे तो this angle will become R. अब एंगल आई एंगल are आ जाए तो हमारा काम बन जाएगा, फोटो तो हमारी बन चुकी है। अब दो ट्रायंगल यहीं पे कर लेते हैं, दो ट्रायंगल पकड़ लीजिए, in triangle A B C, देखिए ए बी सी, ये इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, और एक दूसरा ट्रायंगल ले रहे हैं जो कि है, अ, डी सी बी। इन ध्यानपूर्वक देखिएगा। अब यहां पर ये देखिए, ये जो एंगल है this is a 90, ये एंगल 90 और ये एंगल भी 90 है, तो यहां पर लिख देते हैं angle B A C is equal to angle C D B, each is 90 degree. कोई तकलीफ नहीं है। बी ए सी क्या है? बी ए सी 90, C D B, C D B 90, बढ़िया। और ऊपर से हमारा बी सी हो गई बी सी के बराबर। ये देखिए बी सी दोनों में कॉमन है ट्रायंगल में, तो बी सी बी सी के बराबर। तीसरी बात करते हैं, A C is also equal to B D, that is equal to C into T. ये ए सी क्या था? ये रहा आपका ए सी, ये सी टी डिस्टेंस था, ये भी आपने जो बनाया है बी डी, ये भी सी टी है, तो दोनों सी टी सी टी था, दोनों बराबर हो गया। अब इस तीनों से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट हो गए। अब ये दोनों कॉन्ग्रेंट जब हो गए तो लिखा आपने triangle A B C is congruent to triangle D C B. अब अगर ट्रायंगल कॉन्ग्रेंट है तो सीपीसीटी से आप जानते हैं कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल का सारे पार्ट कॉमन होते हैं, सेम होते हैं। उस दशा से हम क्या लिख सकते हैं, हेंस हमारा जो एंगल है ए बी सी, ये देखिए ए बी सी क्या रहा, ए बी सी, ये एंगल आई, और ये बराबर हो जाएगा किस एंगल के, दिस एंगल के, which is D C B, D C B. और यही क्या है एंगल आई और यही है एंगल आर, हेंस प्रूव्ड। ये क्या है, हेंस प्रूव्ड। तो हमने यहां पर पूरा इस्तेमाल किस चीज का किया है, हमने पूरा इस्तेमाल किया है वेव थ्योरी का, वेव फ्रंट का, और उससे हम दिखा पाए हैं यहां पर कि angle I is equal to angle R, जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को दिखाता है। तो इसकी प्रूविंग आपसे बड़ी इंपॉर्टेंट है। मैं हटता हूं, नोट कर लीजिए, मैंने खुद इसलिए हाथ से बना के किया, जैसे भले 5 मिनट 7 मिनट 10 मिनट एक्स्ट्रा लगें, लेकिन आप पूरी चीज पकड़ पाएं कि कहानी क्या है। मैं हटता हूं, नोट कीजिए, अच्छे से तैयार कीजिएगा। जैसे मैंने आपको ध्यान दिलवाया है कि ये या इसका रिफ्रैक्शन वाला पार्ट में से कोई एक ना एक सवाल टपकता है, हर साल टपक जाएगा। <laughs> आप इसको नोट कर लीजिए, फिर अगली बातचीत करते हैं। मेरे ख्याल से पॉज करके आप नोट कर पाए होंगे। अगली दिशा में बढ़ते हैं। अब इसका आ जाता है रिफ्रैक्शन वाला पार्ट। तो refraction on the basis of wave theory, again very very important. जैसा आप समझ पाए जो मैंने बातें आपको बताई हैं। अब यहां पर भी ये देखिए, यहां पर दो केस होते हैं, रेयरर टू डेंसर जा रहे हो या डेंसर टू रेयरर जा रहे हो, दोनों में आप तरीका वही इस्तेमाल करते हैं प्रूफ करने का। तो मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूं, जब ये रेयरर टू डेंसर रे जा रही है, ये रेयरर मीडियम, ये डेंसर मीडियम। मैं यहाँ पे फोटो बना के अगेन आपको समझाने का प्रयास करूंगा जैसे अच्छे से समझ पाए आप। और आपको याद दिला दूं कि इसको प्रूफ करने में क्या करना पड़ता है, sine I upon sine R is equal to V one upon V two is equal to one mu two. ये अगर प्रूफ कर ले गए तो स्नेल्स लॉ है और इससे ये साबित हो जाएगा कि वेव के केस में भी हम एक्सप्लेन कर पा रहे हैं। तो इसके फोटो के लिए मैंने जो डेरिवेशन कर रहा हूं, डेरिवेशन और केस ले लिया है हमने रेयरर टू डेंसर, यानी रे रेयरर टू डेंसर मीडियम में जा रही है। ठीक है, इसका एक बना लेते हैं पहले इंटरफेस। रेयरर मीडियम, ये समझ लीजिए ये रेयरर मीडियम है, यहां पर वेलोसिटी v1 है और ये डेंसर मीडियम है, यहां पर वेलोसिटी ऑफ लाइट v2 है। भाई साहब बहुत अच्छी बात है। अब यहां पर हम क्या करेंगे, वेव फ्रंट फॉल कर, प्लेन वेव फ्रंट लेते हैं जिसे आसानी से बन सके। ये हमने वेव फ्रंट को फॉल करा दिया। This is a incident plane wave front, incident plane wave front. अब जैसे पीछे काम किया था, या इस ये, ये एक्स और वाई क्या है, रिफ्रैक्टिंग सरफेस है हमारी। यहां पर ये पॉइंट ए ले लेते हैं, इस पे रे खींच दीजिए परपेंडिकुलर, ये रे बन गई। इसको ऐसे बोल दो, this is a ray which is perpendicular to this, uh, wave front. यहां पे एक नॉर्मल भी खींचेंगे और इस एंगल को हम आई भी कहेंगे। अभी आप ये एंगल आई है देखिए, तो ये 90 है तो 90 माइनस आई, ये 90 है तो उसमें 90 माइनस आई घटाओगे, दिस एंगल इज आई। एक दूसरी और रे बनाते हैं जो यहां पर ऐसे हिट कर रही है, ये भी 90 डिग्री पर ही है, रे नंबर 2। इसको कुछ नाम, इस पॉइंट को मैं बी बोल देता हूं, ये नॉर्मल को एन बोल देता हूं, जहां जरूरत पड़ेगी इस्तेमाल कर लिया जाएगा। ठीक है, अब देखिए ये यहां से यहां तक गई होगी तो इसने डिस्टेंस चला होगा v one into T, T time में गई है तो डिस्टेंस हो गया speed into time, speed equal to distance upon time, तो डिस्टेंस हो गया स्पीड इंटू टाइम। बहुत अच्छी बात, जहां हिट कर रही है उसको मैं सी मान लेता हूं। अब देखिए यहां से जिस समय में बी से टी, बी से सी पहुंची है उसी समय में इसने चाल कितनी चली होगी, डिस्टेंस कितना कवर किया होगा, v two into T, क्योंकि we to है स्पीड, तो डिस्टेंस क्या होगा, स्पीड इंटू टाइम, तो v two into T. तो यहां पर आप पकड़ेंगे और v two into T के हिसाब से हेमिस्फीयर या एक स्फीयर ऐसे बनाएंगे, ऐसे आपने स्फीयर बना दिया, ये डिस्टेंस, और यहां से टेंजेंट ड्रॉ कर दी। ये देखिए मैं यहां पर ऐसे टेंजेंट ड्रॉ कर रहा हूं, टेंजेंट ड्रॉ की। अब ये जो आपकी कहानी है ये v2 two into T है, ये डिस्टेंस, इसका नाम दे देते हैं d, और यहां से टेंजेंट ड्रॉ किया हुआ है आपने। ये वेव फ्रंट, ये जो आगे रे जा रही है, यहां से ऐसे बढ़ेगी, जो भी आगे ये ऐसे नहीं बढ़ेगी, ये भी मुड़ जाएगी। मैं यही रोक देता हूं। This is a refracted wave front, बहुत ही आसानी से। अब देखिए, अगर मैं इसको एंगल आर ले रहा हूं नॉर्मल से, तो ये देखिए कितना हो गया, 90 माइनस are, और ये 90 था ही, तो ये बचा आर। देख लीजिए, बड़ा आसान होता है ये सब। ये यहां पर है, ये एंगल are, तो ये 90 माइनस are, ये 90 है, तो ये बच गया आपका आर। काम बढ़िया हो गया। अब हम दो राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे और बड़े प्यार से इसको हैंडल कर लेंगे। तो यहां पर लेते हैं right angle triangle from right angle triangle, right angle triangle कौन सा ले लेंगे, A B C, A B C. इसमें हम ले रहे हैं साइन आई। तो साइन आई जब आपने लिया तो होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये एंगल आई है, तो परपेंडिकुलर क्या हो गया इसका, बीसी अपॉन हाइपोटेन्यूज हो गया एसी। बीसी की वैल्यू कितनी है, BC is V one into T, और नीचे एसी मैंने लिखा रहने दिया। अब ऐसी जगह फ्रॉम राइट एंगल ट्रायंगल दूसरा, वो ट्रायंगल कौन सा है, ए डी सी। देखिए ध्यान से, ए डी सी, इसमें आर पकड़ रहे हैं, साइन are. Sine are का मतलब perpendicular upon hypotenuse, perpendicular is AD and hypotenuse is AC. AD कितना है, V2 into T upon AC. Equation one, equation two, ये पहली और दूसरी इक्वेशन को डिवाइड कर देते हैं। तो first divided by second equation, तो हमको मिला sine I upon sine R, ऊपर हो गया V one T upon A C, V two T upon A C. A C A C cut गया, टी टी कट गया, आ गया V one upon V two. और यही तो स्नेल्स लॉ होता है, यही चीज हमारी बराबर हो गई sine I upon sine R is equal to V one upon V two is equal to refractive index of two with respect to one, which is a constant.
और ये हमारा hence proved law of refraction हमने प्रूफ कर दिया है with the help of wave nature of theory, wave theory. ठीक है, इसको भी नोट कर लीजिए पॉज करके, एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है। यहां पर कभी-कभी ये कह देते हैं, यहां पर देखिए रेयरर मीडियम माना था या डेंसर, कभी-कभी डेंसर ऊपर रेयरर नीचे कर देंगे, करने का प्रोसेस यही रहेगा। तो आप इसको नोट कर लें, आप मेरे ख्याल से आप इसको नोट कर पाए होंगे अच्छे से। चलिए एक कदम आगे पॉज करिए, नोट करिए, एक कदम और आगे चलते हैं। और जैसा मैंने बताया फिगर आपको दिखा रहे हैं डेंसर टू रेयरर का, उसमें रेयरर टू डेंसर था, ये डेंसर टू रेयरर है, इसमें भी एक खींच खींच के आराम से बना सकते हैं, कोई भी दिक्कत की बात आपको नहीं है। चलिए और एक कदम और आगे बढ़ाते हुए अब देखिए बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी हमारा effect of wavelength frequency speed during refraction, जब भी रिफ्रैक्शन होता है तो फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट नहीं बदलती। फ्रीक्वेंसी एक तरह का लाइट का डीएनए है, वो नहीं चेंज होता, तो you will get frequency will be same. तो अब उसके बाद जो बाकी, जैसे ये रिलेशन याद रखिए, one mu two is equal to mu two upon mu one is equal to V one upon V two is equal to lambda one upon lambda two. तो ये रिलेशन आपको बहुत सवालों में काम करेगा, आता है। और इन रिफ्रैक्शन, इन रिफ्रैक्शन फ्रीक्वेंसी या एफ लिखते हैं, रिमेन्स सेम। रिफ्रैक्शन में फ्रीक्वेंसी नहीं बदलती, बाकी वेवलेंथ बदल जाती है, स्पीड भी बदल जाती है we one we to. ठीक, तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे लैम्डा वन म्यू टू के, यानी जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होगा वहां वेवलेंथ छोटी हो जाएगी, जिसका वेवलेंथ बड़ा होगा, अ, जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कम होगा वहां पर वेवलेंथ बढ़ जाएगी। स्पीड में स्पीड ज्यादा तो वेवलेंथ ज्यादा, स्पीड कम तो वेवलेंथ, सीधे सीधे बात दिख रही है। यही बात यहां पर लिखी गई है। अब इसी बात को आगे यहीं पर अगर आप ध्यान दे लें, अगर पहला मीडियम हम एयर ले लें, एयर ले लिया सपोज, तो एयर या वैक्यूम में स्पीड कितनी होती है, सी, तो ये वैल्यू हो जाएगी, यहां पर we one की बात करेंगे तो we one क्या रहा, एयर, तो ये रहा सी अपॉन we. तो कहीं पर लिखना हो म्यू किसी भी मटेरियल का तो सी अपॉन we से आप इस फॉर्मूले का इंतजाम कर सकते हैं। इसको बोलते हैं एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, क्योंकि देखिए रिफ्रैक्टिव इंडेक्स तो पेयर ऑफ मीडिया के लिए था, किसी जोड़े के लिए होता है, दो मीडियम चाहिए। अगर उस दो मीडियम में <clears throat> पहला मीडियम एयर है तो वो हो जाता है एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और पहला मीडियम भी कोई एयर के अलावा कोई मीडियम है तो वो रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है। ये टेंथ क्लास में आपने पढ़ा था, खैर मैंने याद दिला दिया, बड़ी अच्छी बात है। तो यही बात देखिए यहां पर लिखी गई है, mu is equal to C upon V. जब पहला, ये एब्सोल्यूट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है जिसमें पहला मीडियम एयर या वैक्यूम है, ये बात आप समझ पाए होंगे। अब आपके पास कई बार ऐसा भी, क्योंकि मैंने काफी डिटेल में पीवाईक्यूज वगैरह देखे हैं, तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने इसको इन्वॉल्व इंक्लूड कर लिया है यहां पर कि behaviour of a prism, lens और mirror when a plane wave front is incident on it. जब प्रिज्म पर या लेंस पर या मिरर पर जब प्लेन वेव फ्रंट पड़ती है बेटा, तो वेव फ्रंट का शेप कैसा हो जाता है, बदल जाता है क्या, ये देख रहे हैं यहां पर। तो मैं रेड कलर ले लेता हूं या कोई दूसरा कलर उसी टाइप का। इंसिडेंट वेव फ्रंट देखिए है प्रिज्म के केस में, तो ये पड़ेगी और ये प्लेन वेव फ्रंट ही रहेगी, बस थोड़ी सी घूम जाएगी। तो ये बनाने को आए तो फोटो छाप देना। अब अगर कॉन्वेक्स लेंस की बात की जाए तो ये देखिए, ये जो पहले क्या थी, प्लेन वेव फ्रंट, लेकिन अब जो हमको मिलती है रिफ्रैक्टेड, वो मिल जाती है कन्वर्जिंग स्फेरिकल वेव फ्रंट। ये ऐसे ऐसे कन्वर्ज कर रही, तो कन्वर्जिंग स्फेरिकल वेव फ्रंट ये मिलती है कॉन्वेक्स के केस में। अगर मैं कॉन्केव मिरर की बात कर लूं, ये देखिए कॉन्केव मिरर है, तो इस केस में प्लेन वेव फ्रंट आप डालोगे तो यहां पर भी ये इस तरह से कन्वर्जिंग ऐसे ऐसे मिलेगी, कन्वर्जिंग स्फेरिकल वेव फ्रंट। बात, बात पकड़ में आई होगी। तो ये आपका डायग्राम एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड किया, जैसे आप पूरी मजबूती के साथ प्रदर्शन कर पाएं। अगली बात लेते हैं जल्दी से, और वो बात आती है, क्वेश्चन है NCERT का। Monochromatic light of wavelength 600 nanometre is incident from air on a glass surface. ये देखिए, ये यहां पर आप ले लीजिए बेटा ग्लास, आपको समझाने के लिए एयर और कोई मोनोक्रोमेटिक लाइट ऐसे फॉल कर रही है, जिसका वेवलेंथ दे रखा है एयर में, या लेमडा वन लिख देता हूं एयर के लिए, 600 nanometre. What are the wavelength and frequency? Wavelength कितनी है, फ्रीक्वेंसी कितनी है, स्पीड कितनी है रिफ्रैक्टेड लाइट की। यहां मान लो ये रिफ्रैक्शन कुछ हुआ होगा, तो यहां पर लेमडा टू कितना है, फ्रीक्वेंसी कितना है, और, और भी कुछ है, स्पीड कितना है, ये पूछ रहे हैं। और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो ग्लास का है वो 1.5 है। आपको मैंने याद दिलाया था कि इसमें इस इन सब खेलों में, इन सब में आपको ये फॉर्मूला हमेशा ध्यान रखना चाहिए, mu two upon mu one, V one upon V two, lambda one upon lambda two. इससे देखिएगा ये सवाल कितने आसानी से सॉल्व हो जाएगा। और फ्रीक्वेंसी तो सेम ही रहेगी। तो पहले वाले में फ्रीक्वेंसी कितनी है ये निकाल लेते हैं। तो इन एयर या फॉर एयर हम v is equal to, v का मतलब c, v is equal to mu lambda, तो न्यू और v की जगह c अपॉन लेमडा आ गया, एयर की बात कर रहे हैं, तो ये हो गया थ्री इंटू टेन की पावर एट, और लेमडा वन की बात कर रहे थे तो 600 नैनोमीटर, 600 इंटू टेन की power minus nine, minus nine.
तो ये वैल्यू हो गई फाइव इंटू टेन की पावर फोर्टीन हर्ट्स। ये पहला आंसर आ गया आपका। ये आंसर क्यों है पहला? क्योंकि यही फ्रीक्वेंसी, ये न्यू वन जो है, nu one is equal to nu two, इसलिए क्योंकि फ्रीक्वेंसी बदलती नहीं है। तो जो पहले वाले मीडियम में फ्रीक्वेंसी है वही दूसरे वाले मीडियम में फ्रीक्वेंसी मिलेगी। अब हम बात कर लेते हैं, अ, वेवलेंथ की। तो मुझे मालूम है कि mu two upon mu one is equal to lambda one upon lambda, या मैं वेलोसिटी ले लेता हूं पहले, V one upon V two. तो अगर मुझे we to निकालना है इन ग्लास, तो ये हो गया mu one upon mu two into V one. Mu one upon mu two में म्यू वन तो साहब एयर का था तो ये वन हो जाएगा, और म्यू टू वन पॉइंट फाइव है, और ये रहा थ्री इंटू टेन की पावर एट। जब इस पे, खाली स्पेस हो या एयर में वेलोसिटी निकाल रहे हैं तो ये वैल्यू हो जाएगी टू इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। ये आंसर नंबर टू आ गया है। तीसरे आंसर की बात करें तो again mu two upon mu one is equal to lambda one upon lambda two. तो लेमडा टू निकालने की बात आएगी तो ऐसा ही आ जाएगा mu one upon mu two into lambda one. तो म्यू वन की value one upon one point five और लेमडा वन कितना था 600 नैनोमीटर। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए और आपको वैल्यू मिल जाएगी कितनी, 400 नैनोमीटर, पंद्रह चौके साठ, 400 नैनोमीटर। ये आपकी, अ, वैल्यू आ जाएगी जो आप कैलकुलेशन में कर सकते हैं। ठीक है, हो गया कार्यक्रम। तो इस न्यूमेरिकल को आप नोट कर लीजिए, फिर आगे की बातचीत करते हैं। तो ये इसको पॉज करके आप नोट कर लें। तो बच्चों मेरे ख्याल से आपने इसको नोट कर लिया होगा। चलते हैं अगले टॉपिक के ऊपर जो बड़ा ही शानदार है, जो है principle of superposition of waves. देखिए क्या होता है कि जब सिंगल वेव चल रही होती है तो कोई टेंशन नहीं, किसी भी मीडियम में जा रही है, उस मीडियम को उसने जितना डिस्प्लेसमेंट करना कर दिया। लेकिन मान लीजिए एक से ज्यादा वेव एक साथ मूव कर रही, मैं यहां समझाता हूं आपको कि मान लीजिए किसी पॉइंट पर हमारी दो वेव फॉल कर रही हैं एक साथ, दो हो सकती हैं, दो से ज्यादा हो सकती हैं। तो ये देखिए वेव नंबर वन कह देते हैं जो सोर्स वन से निकली है, और कोई सोर्स टू ले लेते हैं, उससे भी कोई वेव निकली है और यहां पहुंच गई सपोज करिए। तो पहले अगर एस वन वाला डिस्प्लेसमेंट यहां कर रहा था वाई वन, इस पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट अगर एस वन की वजह से और एस टू वाले की वजह से डिस्प्लेसमेंट हो रहा था वाई टू, तो अब जब दोनों एक साथ पड़ जाती हैं तो इसका नेट डिस्प्लेसमेंट हो जाता है Y one plus Y two बेटा।
ये दो के लिए, दो के लिए भी वैलिड है, तीन चार पांच छह कितने के लिए भी वैलिड है। यानी सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या बोलता है कि जितनी भी नंबर ऑफ वेव्स एक मीडियम में चल के किसी पॉइंट पर हिट कर रही हैं, वहां पर फाइनली उस मीडियम का जो पार्टिकल है वो कितना डिस्प्लेस होगा, इन सब के डिस्प्लेसमेंट के वेक्टर सम के बराबर। एक चल रही थी तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक से ज्यादा दो चल रही, तीन चल रही, चार चल रही हैं, तो जहां फॉल की हैं सबका डिस्प्लेसमेंट वेक्टोरली जोड़ दीजिए आप और वो नेट डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। देखिए आपको समझाने के लिए तीन फोटोग्राफ हैं यहां पर, मैं रेड कलर ले लेता हूं जिससे थोड़ा हाईलाइट हो जाए। ये नंबर वन वेव, ये नंबर टू वेव और ये फाइनल वेव है नीचे वाली। यहां देखिए ये नीचे की तरफ जा रही थी, ये भी नीचे की तरफ, दोनों नीचे नीचे जुड़ गई, ज्यादा नीचे चली गई। ये देखिए ऊपर की तरफ जा रही थी, इस पॉइंट को देखिए ये ऊपर की तरफ जा रही थी, दोनों मिली एक साथ, जहां पर हिट कर रही है मीडियम पर, जिस पार्टिकल पर एक साथ हिट की, दोनों आपस में जुड़ गई क्योंकि एक डायरेक्शन में है। ये देखिए एम्पलीट्यूड आपका ज्यादा हो गया। यहां पर एक जा रही थी नीचे, देखिए एक जा रही है ऊपर, यहां पहुंची है, दोनों मिली तो एक दूसरे को नलिफाई कर दिया, फ्लैट चली गई। मतलब एक प्लस वन जा रही थी, एक माइनस वन समझिए, मिली तो दोनों ने खत्म कर दिया। तो वेक्टर सम के बराबर ये फाइनल रिजल्ट आपका आता है, जिसे आप बोलते हैं superposition principle in case of this light की बात कर रहे हैं। अब अगली बात हम लोग करते हैं जो आपके कोर्स में बड़ा इंपॉर्टेंट है, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। अब ये इंटरफेरेंस ऑफ लाइट क्या होता है मैं थोड़ा बता दूं, तब पढ़ने में मजा आएगा। एक्चुअली ये पहली बार इंटरफेरेंस का जो एक्सपेरिमेंट है वो यंग ने किया था। तो Young double slit experiment, YDSE experiment इसको बोलते हैं। जहां तक मुझे याद है 1801 में ऐसे आसपास उन्होंने किया था, अभी देख लेंगे आगे लिखा होगा। ये अभी तक के फिजिक्स के टॉप 10 एक्सपेरिमेंट में से एक माना जाता है जिसने की सोचने की साइंटिस्टों की दिशा बदल दी। साइंटिस्ट मानने को तैयार नहीं थे कि ये वेव होता है, लेकिन जब एक्सपेरिमेंटली कोई चीज दिख जाती है तो किसी के मानने ना मानने से क्या होता है, वो तो सच है जो सामने हो रहा है। तो उनको सोचने का तरीका इसने बदल दिया था, इसलिए ये टॉप 10 फिजिक्स के एक्सपेरिमेंट में शामिल है। अब यहां पर होता क्या है, सपोज एक बड़ा ही आसान आपको एग्जांपल दे रहे हैं। अपने घर में एक 100 वाट का बल्ब आप लगाते हैं तो रोशनी पाते हैं, आपको लगता है भाई 100 वाट का बल्ब थोड़ा कम लग रहा है, एक 100 वाट का बल्ब और लाओ। तो एक दीवार पर 100 वाट का बल्ब, एक दीवार पर 100 वाट का बल्ब। अब दूसरा बल्ब लगाया तो रोशनी बढ़ गई। भाई यही तो होता हमारे घरों में, एक 100 वाट के बल्ब से जितनी रोशनी है दुगना लगा, दूसरा भी लगा देते तो रोशनी और बढ़ जाती है। लेकिन यहां क्या चक्कर हो गया, सपोज करिए ऐसा कुछ हो जाए कि एक 100 वाट का बल्ब लाके लगाएं आप और हुबहू वैसा ही एक 100 वाट का बल्ब इधर लगा दीजिए, और आप देखें कि यहाँ पर कमरे में जो रोशनी है वो रीडिस्ट्रीब्यूट हो गई, मतलब आपको ब्राइट और डार्क फ्रिंजेस मिलने लगी। फ्रिंजेस का मतलब पट्टियाँ। तो आपको पता लगा एक जगह चमकदार पट्टी मिल रही है, उसके बाजू में अंधेरा मिल रहा है, फिर पट्टी मिल रही है चमकदार ब्राइट, फिर अंधेरा मिल रहा है। इस तरह से ही आपकी पट्टियाँ बन गई। तो आप कहेंगे अरे ये क्या कांड हो गया भाई, हम तो आज तक यही समझे थे कि दो बल्ब लगाने पे रोशनी बढ़ती है, और यहाँ पे तो क्या हो गया, एक जगह तो खूब चमक रहा है कुछ पोर्शन में, उसके बाजू में अंधेरा छा गया है। ये कौन सा कांड है? यही ये जो कांड है इसी को बोलते हैं इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। इसी कांड को हम लोग <laughs> स्टडी करने वाले हैं। अब इस कांड को होने के लिए बड़ा कुछ स्पेशल कंडीशंस चाहिए होती थी, अदरवाइज ये एक्सपेरिमेंट पहले ही हो गया होता और सबको बड़े आराम से मालूम हो गया होता। बहुत स्पेशल कंडीशंस चाहिए होती हैं लेबोरेटरी में, तब ये कहानी हो पाती है। जैसे दो जो सोर्स हैं, यहां दो बल्ब का एक बड़ा ही हल्का एग्जांपल लिया मैंने, ये दोनों बल्ब सेम फ्रीक्वेंसी की लाइट एमिट करें, कोहेरेंट हो, अभी बात करेंगे। अलग-अलग बल्ब कोहेरेंट कभी नहीं हो सकते, नेचर में कोहेरेंट सोर्स मिलते ही नहीं है, लैब में हम लोग बनाते हैं, कैसे बनाते हैं वो भी देखेंगे। तो मान लीजिए दो ऐसे सोर्स हमारे पास हैं जो सेम फ्रीक्वेंसी निकालते हैं और उनके बीच का जो फेज डिफरेंस है या तो वो जीरो हो या अगर है तो कांस्टेंट बना रहे और एक ही दिशा में चलें, तो वो इंटरफेरेंस पैटर्न क्रिएट करने की हालात में रहते हैं या क्रिएट कर सकते हैं। अगर थोड़ा सा और भी चीजें कंडीशंस काबू में कर ली जो मैं दिखाई पड़े तो इंटरफेरेंस क्रिएट कर देते हैं। तीन चीजें बताई, कोहेरेंट सोर्स है, सेम फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए दोनों सोर्स की, दूसरी उनके बीच में कांस्टेंट फेज डिफरेंस हो या ना हो, हो तो कांस्टेंट हो, तीसरी बात सेम डायरेक्शन में चल रही हो। ये तीन बातें इंटरफेरेंस के लिए जरूरी हैं, यही बात यहां पर लिख दी गई है। तो ये, ये क्या है, this is the definition of interference, कि आपसे एग्जाम में पूछें कि इंटरफेरेंस क्या होता है, explain interference, what is the meaning of interference, तो आप ये चार लाइनें जो लिखी हैं वो लिख देंगे। जैसे मैंने समझा दिया, जरा सा पढ़ भी देता हूं। When two light waves of the same frequency, जिसे आप अभी कहेंगे coherent source, and having zero और constant phase difference, number two condition, number one, number two condition, phase difference zero हो या कांस्टेंट हो, ठीक, travelling in the same direction, number तीन कंडीशन, ये तीन कंडीशन होनी चाहिए। Super, superpose each other, the intensity in the region of superposition get redistributed, energy redistribute हो जाएगी, becoming maximum at same point and minimum at other points. कहीं पे ब्राइट फ्रिंज, कहीं पर काली डार्क फ्रिंज मिल रही है। इसी फिनोमिना को आप बोलते हैं इंटरफेरेंस पैटर्न या इंटरफेरेंस ऑफ लाइट। ठीक, यहां पर कुछ बातें दिखाई आपको दिखाते हैं। ये बात आपने मोटे तौर पे समझ ली कि इंटरफेरेंस ऑफ लाइट क्या होता है, और ये संभव केवल वेव थ्योरी की वजह से है, पार्टिकल थ्योरी से इसको एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता। खैर आगे लेके चलते हैं। अब अगले एक्सपेरिमेंट में जो वाईडीएससी था यंग साहब ने किया था 1801 के अंदर ये एक्सपेरिमेंट, और बड़ा शानदार एक्सपेरिमेंट। इसके लिए काफी कंडीशंस लगाई उन्होंने लैब के अंदर, तब इस फिनोमिना को देख पाए। जैसे आपको दिखाते हैं, मजा भी आएगा आपको देखने में कि सोर्स लिया, ये देखिए यहां पर एक सोर्स लिया लाइट का, मोनोक्रोमैटिक सोर्स, जो कि था सोडियम वेपर लैंप, जिससे मोनोक्रोमैटिक, नियरली मोनोक्रोमैटिक लाइट निकलती है। फिर जो सोर्स था उसके लिए स्लिट विड्थ रखती, रखी एक मिलीमीटर वाइड। ये जो एस है इसकी चौड़ाई जो विड्थ है, विड्थ क्या होता है, कार्डबोर्ड ले लीजिए या मोटा कागज ले लीजिए, ब्लेड से काट दीजिए तो हल्का सा झुर्री बन जाती है, उसी को स्लिट बोल रहे हैं, उसकी चौड़ाई को बोल रहे हैं स्लिट विड्थ। तो इसकी जो विड्थ रखी इन्होंने, ये कितनी रखी, एक मिलीमीटर, एक मिलीमीटर, ठीक है। अब इसके बाद S1 and S2 को इससे दूरी जो रखी वो 10 सेंटीमीटर रखी। ये जो दूरी है ये रखी इन्होंने 10 सेंटीमीटर, आप देख पा रहे हैं। उसके बाद S1 S2 का सेपरेशन 2 मिलीमीटर, ये स्मॉल डी, ये रखा इन्होंने 2 मिलीमीटर। इसके बाद S1 S2 की स्लिट विड्थ 0.3 mm, देखिए कितने जुगाड़ इन्होंने किए। और ऑब्जर्वेशन स्क्रीन रखी 2 मीटर दूर, और ये जो डी है ये रखा 2 मीटर, जो इन दो सोर्स से स्क्रीन दूर था। इतनी कंडीशंस जब लगाई तब इनको इंटरफेरेंस दिखाई पड़ा। ये ऐसा नहीं, आसान एक्सपेरिमेंट नहीं था, ये इतनी तिकड़म करते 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 कितने सालों में पहुंचे होंगे यहां कि उनको क्या मालूम कि किसको कितना करना है। इतनी ये जब सेटिंग जमाई तो उन्होंने जब यहां से सोर्स की लाइट डाली तो ये लाइट से ये एक लाइट से दो सोर्स बन गए, क्योंकि उसी लाइट से निकले हैं इसलिए कोहेरेंट है, सेम फ्रीक्वेंसी है, और अगर कोई फेज डिफरेंस है भी तो वो समान बना रहेगा क्योंकि एक ही जगह से निकल रहे हैं। जो बदलाव मदर करेगी, मतलब पेरेंट मदर जो भी बोले, एस वन एस टू में सेम चेंजेस होने वाले एक साथ। और वो यहां पर देखिए रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फ्रिंजेस हो गई, मतलब कहीं पर ब्राइट फ्रिंज कह लीजिए, ये फर्स्ट, ये डार्क कह लीजिए और बीच वाली ब्राइट कह लीजिए, ये बनाई है पट्टी है इन्होंने। ये जो एक्सपेरिमेंट होता है, जैसे आप, जैसे आप पीवी सिनेमा हॉल में बैठते हैं ना, पीवीआर में ऐसे बैठ के देख रहे होते हैं, स्क्रीन होती है, ये वैसे ही फोटो है, ये इसका टॉप व्यू है। आप ऐसे पीवीआर में पिक्चर देख रहे हैं, शाहरुख खान की जवान फिल्म चल रही है, अब उसमें क्या होगा, आपके छत से फोटो लिया गया है, तो समझिएगा मेरी बात, आप ऐसे बैठे हैं तो ये देखिए ऐसे दिख रहे हैं एस जो सोर्स रहा होगा, सामने एस वन एस टू है ऐसे, तो टॉप व्यू ऐसे दिख रहा है, ऐसे ऐसे कैमरा लगा है और स्क्रीन ऐसे है, तो स्क्रीन पर जो आपकी फ्रिंजेस है वो ऐसे, मतलब स्क्रीन पर ऐसे ऐसे डिस्टेंस चल रहा है, टॉप व्यू है इसलिए ऐसा दिख रहा है। आप देखना स्क्रीन पर इधर कोई हीरो है, इधर कोई हीरो है, ये सेंटर है, तो ऐसे ऐसे जो बातें चल रही हैं वैसी स्क्रीन है, देख ऊपर से रहे हैं।
देख, समझ के ना, फिल्म देख रहे हैं, टॉप कैमरा ऊपर लगा हुआ है तो आपको ऐसा ऊपर से लगेगा। तो यहां पर आप देख पाए कहीं पर सेंटर पे ब्राइट फ्रिंज, ब्राइट फ्रिंज कब आती है? जब कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कब बोलते हैं? जब y1 प्लस y2 एक जैसे जुड़ जाते हैं, तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में क्या होता है? ब्राइट फ्रिंज मिल जाती है। तो y1 y2 एक ही दिशा में थे, जुड़ गए, तो ये देखिए दोनों जुड़े तो ज्यादा एम्पलीट्यूड हो गया तो ब्राइट। और जब डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है, एक दूसरे को किल कर देते हैं, जब आप y1 y2 opposite direction में तो किल कर दिया, डिस्ट्रक्टिव, डिस्ट्रक्शन हो गया, उस समय ये डार्क फ्रिंज मिल गई। यहां पे इंटरेस्टिंग चीज क्या आती है, एक ब्राइट के बाद अगला डार्क, फिर ब्राइट, फिर डार्क, अल्टरनेट आता है, bright dark bright dark bright dark, और सेंटर पे बनती है ब्राइट फ्रिंज। आप समझ पाए होंगे ये घटना क्या थी। अब आपको थोड़ा मैथमेटिक्स दिखाते हैं जो आपके सिलेबस में भी है कि इंटरफेरेंस जो पैटर्न है इसमें हमारा एम्पलीट्यूड, रिजल्टेंट का रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड या आपका इंटेंसिटी कहां कितना निकलता है, उसकी बात देखते हैं हम लोग। तो चलिए इसके लिए मैं आपको conditions for constructive and destructive interference की तरफ लेके आया हूं। कहां कंस्ट्रक्टिव और कहां डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा। कंस्ट्रक्टिव मतलब समझ लीजिए ब्राइट फ्रिंज और डिस्ट्रक्टिव मतलब डार्क फ्रिंज, यानी सेम डायरेक्शन में ऐड होंगे तो कंस्ट्रक्टिव वरना डिस्ट्रक्टिव। अब ये इक्वेशंस ले लीजिए, मान लीजिए दो वेव सोर्स थी, एक इक्वेशन आपको मिली है A one sine omega T, एक सोर्स से ये इक्वेशन निकल रही है जो लाइट निकल रही है, दूसरे से जो लाइट निकल रही है वाई टू, उसका एम्पलीट्यूड ए टू है, फ्रीक्वेंसी वही रखी, मान लेते हैं कोई फेज डिफरेंस है इसमें, फाई का फेज डिफरेंस है, दो वेव्स हो गई y1 y2। अब इनका सुपरपोजिशन कराना है, यानी सुपरपोजिशन प्रिंसिपल क्या बोलता है, y is equal to y one plus y two, ये सुपरपोजिशन लगा दिया। A1 साइन बहुत आसान omega t plus a two sine omega t plus phi. अब आगे बढ़ते हैं बेटा, इसको लिख दीजिए a one sine omega t और यहां साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला, तो ए टू तो आप लिखते हो sine omega t sine A into cos B plus cos A into sine B, ये आपने फॉर्मूला लगा दिया है डेरिवेशन के लिए, लग गया। अब यहां पर क्या करते हैं, साइन ओमेगा टी वाला टर्म को एक साथ ले लेते हैं, तो ये रहा देखिए ए वन और यहां से आ गया A two cos phi sine omega t, बहुत ही आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। और ए टू इसे लिखा साइन फाई और कॉस ओमेगा टी, बहुत बढ़िया। अब यहां पर क्या करेंगे, कुछ हम लेट कर लेते हैं, जैसे ये सिंप्लीफाइड वर्जन में लिखा जा सके, तो यहां पर हम लेट कर लेते हैं, लेट इस वाले पोर्शन को A, A one plus A two cos phi को हम कह रहे हैं ए कॉस थीटा और ए टू, इसको ए टू साइन फाई को हम कह रहे हैं ए साइन थीटा। इसको नंबर वन और नंबर टू कह दीजिए, जहां जरूरत पड़ेगी इस्तेमाल कर लेंगे। इसकी वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए। अब मैं इसको आपको ले आता हूं यहां पर, तो आपका जो अब रिजल्ट रहा y is equal to इस A one plus A two cos phi की जगह ए कॉस थीटा आ गया, तो इसको लिख दिया आपने A cos theta sine omega t plus A two sine phi की जगह A sine theta, A sine theta और बाजू में था उसके cos omega t, cos omega t. अब देखिए अगेन ये फॉर्मूला बन गया और ये चीज क्या बन गई हमारी, A sine omega t plus theta. ये ना sine A into cos B plus cos A into sine B, तो साइन ए प्लस बी का फॉर्मूला है ये। और ये क्या है हमारी हार्मोनिक वेव, क्योंकि साइन फंक्शन में लिखी हुई है। तो this resultant wave, this resultant wave is also a harmonic wave, wave of amplitude, amplitude कितना है इसका ए, और ये थीटा से पहली वाली से लीड कर रही है, and leads, and leads by angle theta with the first harmonic या source wave, harmonic wave. First harmonic wave क्या थी, ये A one sine omega t, इसमें देखिए प्लस थीटा है तो ये लीड करने लगी, ये लिख दिया। अब हमें ए की वैल्यू निकालनी है, देखिए बहुत ही आसानी से, तो और ये हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। फॉर वैल्यू ऑफ ए हमने क्या किया, पहली इक्वेशन का स्क्वायर और दूसरी इक्वेशन का स्क्वायर करके जोड़ दिया इन दोनों को। इन दोनों को जब जोड़ेंगे तो आ जाएगा A square cos square theta plus A square sine square theta, और यहां लिखोगे A one plus A two cos phi का square plus A two sine phi का स्क्वायर। अब इसके स्क्वायर को जोड़ेंगे बहुत आराम से, देखिए ये वैल्यू हो गई A square cos square theta plus sine square theta, जो कि वन हो जाएगा। यहां पे आ जाएगा A one square plus A two square cos square phi plus two A one A two cos phi plus A two square sine square phi. मैं थोड़ा ऊपर लेके जाता हूं, ये वैल्यू हो गई देखिए ए स्क्वायर, क्योंकि ये वन होता है। यहां पर इस टर्म को और इस टर्म को एक साथ ले लीजिए, तो A two square plus cos square phi plus cos square phi plus sine square phi जो कि वन हो जाएगा। तो ये आ गया A one square plus A two square plus two A one A two cos phi. और ये जो फॉर्मूला है वो हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जगह जगह इस्तेमाल करेंगे। इसे इक्वेशन नंबर आप तीन कह सकते हैं। यानी रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड अगर कहीं पर लेना है कि दो वेव टकराई हैं, किसी पॉइंट पर ए पर कितना एम्पलीट्यूड रखती हैं, तो उनके बीच का जो एंगल है फेज डिफरेंस, उससे संबंधित कार्यक्रम लगा दीजिए, आंसर निकाल लीजिए। अभी एम्पलीट्यूड आया है लेकिन हम इंटेंसिटी निकालने के चक्कर में हैं, तो इंटेंसिटी के लिए यहीं पे वर्किंग कर देते हैं। हम जानते हैं कि वेव थ्योरी में we know that in wave theory हमारा जो एम्पलीट्यूड होता है वो इंटेंसिटी होती है वो एम्पलीट्यूड के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है वेव थ्योरी के अंदर। तो इसी हिसाब से हम क्या लिख सकते हैं, I is equal to K square, I one के लिए लिख सकते हैं A one square and I two के लिए लिख सकते हैं के ए टू स्क्वायर। अब यहां पर वैल्यू पुट करते हैं, देखिए, तो इसको आपने के से मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये K A one square plus K A two square plus two, ये के से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको आप अंडर रूट के करके लिख सकते हैं। देखिए, तो इसे आप लिख सकते हैं, मैं देखिए ऐसे लिख रहा हूं, अंडर रूट के वन और ए वन, देखिएगा समझिएगा, ए वन स्क्वायर ऐसे लिख दिया, इसको दूसरे को लिख दीजिए K two A two square cos phi. ये देखिए इसका जब आप ए वन स्क्वायर को बाहर लोगे ए वन आ जाएगा, रूट के वन और ये सारी के था, के वन क्यों लिख दिया, फिर से हटाना पड़ेगा। ये देखिए यहां पर आते हैं के ए वन स्क्वायर और ये के ए टू स्क्वायर, तो ए वन आ जाएगा और रूट के इंटू रूट के करोगे तो के आ जाएगा। ऐसा क्यों लिखा है, जैसे इंटेंसिटी बढ़ा पाए। अब इसकी जगह आप लिखिए इंटेंसिटी आई, इसकी इसी प्रोपोर्शनलिटी से, this is intensity I one, this is intensity I two plus two, ये क्या हो गया under root I one into I two, ये भी रूट में आ जाएगा, into cos phi. This is also very very important formula for you. ये देखिए, और इस टर्म को जो है, क्योंकि इस आई में यही वेरी कराता है, इस टर्म को हम बोलते हैं इंटरफेरेंस टर्म, इंटरफेरेंस टर्म।
तो हमारे पास ये दो फॉर्मूले बड़े इंपॉर्टेंट हैं कि कहीं पर भी ये क्या बताते हैं कि कहीं पर भी मान लीजिए यहां पर दो वेव थी जो यहां पर फॉल कर रही हैं और उनके बीच में अगर हमें फेज डिफरेंस मालूम है या path difference, phase difference path difference में रिलेशन होता है अभी लिख देंगे, मालूम है, तो यहां पर वो इंटेंसिटी क्या बनाएंगी ये निकाल लोगे, या उस वेव का यहां पर एम्पलीट्यूड क्या होगा ये हम जान सकते हैं। तो ये फॉर्मूले एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट है, इसी से आगे की चर्चा करेंगे, लेकिन पहले आप इसको नोट कर लीजिए, फिर एक कदम आगे बढ़ाएंगे। क्योंकि जब हम अभी करेंगे कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस तो कंस्ट्रक्टिव के लिए इंटेंसिटी मैक्सिमम, डिस्ट्रक्टिव के लिए इंटेंसिटी मिनिमम, बस कंडीशन लगा के निकाल देंगे। तो खैर इसको आप नोट कर लीजिए, क्योंकि मैंने ये इसलिए बताया कि कहीं आ जाए तो आप इसको छक्का मारे बिना रहे ना। इसको आप नोट कीजिए, अगली चर्चा करते हैं। ये आप नोट कर पाए होंगे, बड़े ही आसान है, एकदम आसानी से। तो इसको नोट कर पाए पॉज करके, और ये मैं इसको ऊपर ले जाता हूं, ये पूरी चीज आपके सामने आ गई है, इसको नोट डाउन कर लीजिए। बढ़िया है, इंटेंसिटी एम्पलीट्यूड सब रिजल्टेंट का हमारे सामने रखा हुआ है। यही चीज इसकी समरी बेटा मैंने यहां पे हाईलाइट कर दी है। फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको एम्पलीट्यूड का जो निकाला है अभी, और इस तरह इंटेंसिटी का वही चीज जो मैंने लिखी थी, फाई है फेज डिफरेंस जो आप जानते हैं। तो ये बात हम लोग पढ़ चुके हैं। अब एक फॉर्मूला और जो सीधी तौर पे आपकी किताब में नहीं लिखा मिलता है, लेकिन उसमें सवाल आते हैं बोर्ड में, इसी से निकलता है फॉर्मूला, तो मैं दिखाता हूं। देखिए इंटेंसिटी का ये रिजल्ट था हमारे हाथ में, मैं व्हाइट कलर लेना चाहूंगा। अब अगर हम ये सोच लें कि दोनों जो वेव हैं इनकी जो, जो सुपर इंपोज कर रही हैं उनकी इंटेंसिटी सेम है, आई नॉट कह दीजिए भाई, एस वन वाले की भी आई नॉट, एस टू वाले की भी आई नॉट, वो जब मिलेंगी सुपर इंपोज होंगी तो हमारा नेट आई क्या मिलेगा वो निकाल रहे हैं। तो यहां इस फॉर्मूले में आप इसको पुट कर दीजिए। देखिए कितना आसान है ये सब, मैं डेराइव करके दिखा रहा हूं। टू लिखा, under root I naught into I naught, और ये रहा कॉस फाई। तो आई की वैल्यू हो जाएगी two I naught plus two I naught I naught I square, और ये हट गया रूट आई स्क्वायर से, ये रहा कॉस फाई। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, टू आई नॉट यहां पर कॉमन आ गया, वन प्लस कॉस फाई। अब यहां पर हम क्या करते हैं, कॉस टू थीटा का फॉर्मूला लगा देते हैं, जो कि होता है two cos square theta by two minus one, two cos square phi by two minus one.
और ये प्लस वन तो था ही, मैं पहले ये लिखना चाहिए था हमको, plus one plus two cos square phi by two minus one. अब ये वन और वन हो जाता है कैंसिल। अब ये आई कितना आ गया बेटा जी, ये आ गया four I naught cos square phi by two. ये फॉर्मूला भी आप याद कर लें, डायरेक्ट फॉर्मूला किताब में नहीं छपा है, सवाल आते हैं बोर्ड में कि जब दोनों सोर्स से intensity I naught I naught निकल रही हो तो फाइनल रिजल्ट धाएं से ये लिख सकते हैं आप। यहां पर देखिए, क्योंकि cos square phi by two की मैक्सिमम वैल्यू प्लस होगी, इसलिए I max जो यहां होगा वो फोर आई नॉट से दिखा सकते हैं। इसका क्या मतलब हो गया, इस I max की बात कर रहे हैं तो आई रिजल्टेंट क्या रहा, I is equal to I max cos square phi. इसी का एक और वेरिएंट इसी से निकाला हुआ, ये भी पसंद कर सकते हैं। भाई आई मैक्सिमम कब होगा, जब कॉस फाई बाई टू का स्क्वायर जो है वो मैक्सिमम हो, which is one, one से बड़ा तो होता नहीं, इसलिए फोर आई नॉट की वैल्यू आई मैक्सिमम है, इसको इस तरह लिख सकते हैं। तो दो फॉर्मूले जो नॉर्मली किताब में छपे नहीं मिलते लेकिन इसका भरपूर इस्तेमाल होता है, वो मैंने निकाल के दिखा दिए। इधर वो सब छपा, ये देखिए ये मैंने इसका डेरिवेशन किया है जो ये फॉर्मूला छपा मिला है, और बाकी इस बात को भी समझाया है। तो याद रखिएगा जब I one I two same intensity से कहीं पर टकराएंगे तो ये फॉर्मूला तुरंत काम करेगा आपका। ठीक, हाँ, हट जाता हूं, इसको आप नोट कर लीजिए, एक सवाल लेता हूं फिर हम करेंगे। अच्छा, सवाल करने से पहले एक छोटी सी चीज मैं लिख देता हूं, relation between path difference and phase difference. Relation between phase difference and path difference, path difference. देखिए जो फेज डिफरेंस होता है वो एंगल का मामला होता है, फेज डिफरेंस। पाथ डिफरेंस दूरी का मामला होता है। तो एंगल को दूरी से जोड़ रहे हैं हम लोग, रिलेशन। तो क्या हो जाएगा कहानी, delta phi, this is phase difference, two pi by lambda into delta P, this is path difference. इस फॉर्मूले को ध्यान कर लें, ये है फेज डिफरेंस, फेज डिफरेंस जो एंगल का, ये आपकी सरलता के लिए मैं एंगल लिख देता हूं, और यहां पर आ गया पाथ डिफरेंस। पाथ आप जानते ही हैं, तो ये मतलब, अ, मैं दूरी लिख देता हूं, क्या लिखूं, डिस्टेंस कह लीजिए, समझाने के लिए सरल भाषा के लिए, टेक्निकल भाषा नहीं है ये, जिससे आपको आसानी लगे और आप फील कर पाए कि भाई मुझे दिख रहा सर बिल्कुल बढ़िया एकदम। तो ये दूरी का मामला है और ये एंगल का मामला है। रिलेशन ये delta phi is equal to two pi by lambda into delta P, बहुत काम आएगा। अगर हमें कहीं पाथ डिफरेंस पता है तो हम फेज डिफरेंस निकाल सकते हैं, कहीं फेज डिफरेंस पता है तो हम पाथ डिफरेंस निकाल सकते हैं। मैं हटता हूं, इसको नोट कीजिए। एक न्यूमेरिकल आता है उसको करेंगे हम लोग। तो ये अगला देखिए न्यूमेरिकल हमारे सामने आ गया। इस न्यूमेरिकल को बड़े प्यार से कर लेते हैं। लिखा है find the intensity at a point on a screen in Young's double slit experiment where the interfering waves of equal intensities. देखिए दोनों इक्वल इंटेंसिटी की हैं, वही फॉर्मूला लग जाएगा। Have a path difference of this one. तो पहले वाले की बात इधर से शुरू करते हैं। इन्होंने बोला है पाथ डिफरेंस, यानी डेल्टा पी की वैल्यू हमको दी है लैम्डा बाई फोर। अगर हमें फेज डिफरेंस निकालना हो तो मैं इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करूंगा जो अभी आपको सिखाया है। तो two pi by lambda into lambda by four, ये आ गया pi by two phase difference. Formula आपको दिखाया था, तो फॉर्मूला क्या था, I is equal to same intensity होने पर four I naught cos square phi by two. तो फोर आई नॉट रखा, कॉस स्क्वायर मतलब pi by pi by two upon two और इसका स्क्वायर, तो वैल्यू आ गई four I naught cos pi by four का स्क्वायर। तो फोर आई नॉट कॉस पैंतालीस का होता है one upon root two, one upon root two का स्क्वायर यानी वन बाई टू, यानी वन अपॉन टू। तो दो से दो काट दो तो ये वैल्यू आ गई I is equal to two I naught your answer. देख पा रहे हैं, ये 2017 में पूछा गया और भी पूछा जाता है, बड़े आराम से आप कर पाए। इस तरह से तुरंत हो जाएगा, बशर्ते चीजें आपकी समझी हुई हो जो मैं आपसे बातचीत कर रहा हूं। अगली बातचीत नंबर टू के लिए ले लीजिए, सेम फॉर्मेट है सवाल का। यहां डेल्टा पी दे रखा है लेमडा बाई थ्री, तो डेल्टा फाई कितना हो गया two pi upon lambda into lambda by three, lambda lambda cut गया, टू पाई बाई थ्री आ गया। अब आप जान रहे हैं आई लिखा four I naught cos square phi by two, मतलब four I naught cos phi की जगह two pi by three upon two और इसका स्क्वायर, ये हो गया फोर आई नॉट कॉस, ये टू से टू कट गया, पाई बाई थ्री का स्क्वायर, और ये होता है cos pi by three one upon two, तो वन बाई टू का स्क्वायर करेंगे वन बाई फोर, चार से चार कट गया, आई की वैल्यू हो गई आई नॉट के बराबर। देखिए कितने आराम से आप इन सब बातों को कर पाएंगे। मैं हटता हूं, नोट कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपको आना चाहिए। चलिए अगली बात करते हैं जो अब कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस पिक्चर में आ जाएगा। तो ये देखिए कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है जहां पर मैक्सिमा यानी कि जो इंटरफेरेंस हो रहा था कहां कहां मैक्सिमा मिलेगा उसकी कंडीशन। फिर अगला पढ़ेंगे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। तो ये जो कंडीशन है ये कैसे निकलती मैं दिखाता हूं, फिर याद करने के लिए कुछ मैंने ट्रिक लगाई है जो आपके लिए आसानी करेगी। तो देखिए मैं आपको ये दिखाता हूं, डेरिवेशन ही कह लीजिए, कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग है ये डेरिवेशन।
Constructive interference, constructive interference. तो देखिए आपने हमने ये क्या देखा था, इंटेंसिटी की वैल्यू थी I is equal to I one plus I two plus two under root I one I two cos phi. तो अगर हमें ये I maximum लेना है, फॉर I maximum हमारा कॉस फाई मैक्सिमम होना चाहिए। भाई ये तो चेंज होने वाला नहीं, ये टर्म चेंज होगा तो कॉस फाई मैक्सिमम होगा तो आई मैक्सिमम होगा, और कॉस फाई की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है, प्लस वन। अब इससे क्या निकला, एंगल कितना हो जाएगा यहां, फाई की वैल्यू हो जाएगी zero two pi four pi and so on. भाई जहां जहां वन आ जाए तो कॉस जीरो पे वन आता है, कॉस टू पाई पे वन आता है, कॉस फोर पाई पे वन आता है, बड़ी अच्छी बात। अब इसमें ये देखिए ये क्या है, फेज डिफरेंस, फे-, this is a phase difference मैं लिख रहा हूं। फेज डिफरेंस को आप पाथ डिफरेंस में चेंज कर दीजिए, अभी फॉर्मूला दिखाया था two pi lambda into delta P, तो ये वैल्यू है zero two pi four pi and so on. तो पाथ डिफरेंस कितना आ गया, तो पाथ डिफरेंस लैम्डा से आप, अ, समझ गए होंगे, लैम्डा से मल्टीप्लाई करो, टू पाई से डिवाइड करो, तो जीरो टू पाई से कैंसिल हो गया, this is lambda two lambda three lambda and so on करते करते एन लैम्डा। तो हमें कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहां कहां मिलेगा, ये क्या है, पाथ डिफरेंस। तो हमें कहां कहां कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगा, जहां पाथ डिफरेंस एन लैम्डा के बराबर हो, एन कोई भी इंटीग्रल वैल्यू है। इसको मैं याद करने की सलाह क्या देता हूं कि डेल्टा पाई को आप even multiple of lambda by two सीखें, ये एन लैम्डा के बराबर यही तो है इवन मल्टीपल, क्योंकि डिस्ट्रक्टिव का मतलब होता है फीलिंग हमारी क्या है, जो परवरिश है, डिस्ट्रक्टिव ऑड चीजों में होता है डिस्ट्रक्शन। तो जब हम odd multiple of lambda by two बोलेंगे तो वो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस आ जाएगा, तो दोनों एक जैसा हो जाएगा, तो याद करना आसान हो जाएगा हमारे लिए। बात समझ रहे हैं? तो एन लैम्डा का मतलब क्या समझ सकते हैं, लैम्डा बाई टू का इवन मल्टीपल, यही बात हो गई। और साथ में फेज डिफरेंस बताएं तो zero two pi four pi इस तरह से फेज डिफरेंस हो गया। किसके लिए, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए। पहली स्लाइड पे आते हैं, ये हम लोगों ने डेराइव कर लिया है, ये सारी बातें हम लोग समझ गए हैं। तो phase difference even multiple of pi, ये देखिए phase difference even multiple of pi दो zero two four pi six pi, और साथ में path difference even multiple of lambda by two, जो मैंने ट्रिक लगाई जैसे आसानी हो, कंस्ट्रक्टिव के लिए even multiple of lambda by two, destructive के लिए odd multiple of lambda by two, बात खत्म।
और path difference integral multiple of lambda इसलिए लिखा कि आप देखकर भड़क ना जाएं कि सर ने पता नहीं क्या बता दिया, ये तो गलत लिखा हुआ है। फट से आपके दिमाग में आता समझ, कभी पाते हैं, बहुत बार नहीं पाते हैं, ठंडे दिमाग से कहाँ पढ़ते हैं आप। तो ये, ये कहानी है, ये कहानी है, समझ में आई होगी बात ना। थोड़ा सा अपना दिमाग लगाते रहेंगे तो मजा आता रहता है। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की बात हम समझ गए हैं। पाथ डिफरेंस के मामले में लैम्डा बाई टू का इवन मल्टीपल जहां होगा वहां कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस मिलेगा, या इवन मल्टीपल ऑफ पाई। तो इवन इवन ऊपर नीचे आ रहा है इसलिए, और इवन का मतलब हमारी परवरिश के अनुसार ऐसा हमारे दिमाग में रहता है कि चीज़ें जब इवन होती हैं तो बहुत अच्छी होती हैं, और जब ऑड होती हैं तो डिस्ट्रक्टिव हो जाती हैं। इस भावना के तहत ऐसा सिस्टम मैंने लगा दिया है। खैर आप समझ गए होंगे। अब आ जाते हैं डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस में, ये हम लोग समझ गए। और डिस्ट्रक्टिव में देखिए ये स्लाइड आपके काम आएगी, कैसे होता है वो भी झट से मैं समझा देता हूं। तो ये बात आप समझ गए हैं। यहां देखिए odd multiple, odd multiple of lambda by two या ऑड मल्टीपल ऑफ पाई, ये कहानी कैसे होती है झट से समझते हैं बहुत आसानी से, वेरी सिंपल। मैं इसी को लेता हूं, डेरिवेशन टाइप समझ सकते हैं आप, किस चीज का डेरिवेशन या कॉन्सेप्ट अंडरस्टैंडिंग है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस की, इंटर, हम्म, इंटरफेरेंस की। ठीक है साहब, तो आप देख रहे थे जो आई लिखा था, फिर से एक बार, I one plus I two plus two under root I one I two cos phi. तो डिस्ट्रक्टिव का मतलब है इंटेंसिटी आपकी मिनिमम हो, आई हमारी मिनिमम होनी चाहिए। ये कब होगी? जब कॉस फाई हमारा मिनिमम होगा भाई, क्योंकि I one I to तो फिटफाट है, तो इस समय कॉस फाई की जो मिनिमम वैल्यू है वो माइनस वन होती है। इसका मतलब क्या है, फाई क्या होना चाहिए, pi three pi odd multiple of pi. अब हम जानते हैं ये तो फेज एंगल की बात थी, हम समझा चुके हैं। पाथ एंगल की बात करो तो two pi by lambda into delta P, ये हो गया pi three pi five pi और डैश डैश डैश। अब लेमडा को मल्टीप्लाई करो, टू से टू पाई से डिवाइड कर दो, तो ये वैल्यू क्या आ जाएगी, delta P lambda by two, three lambda by two, five lambda by two and so on. और ये किसके बराबर है, two n minus one odd multiple of lambda by two. ये क्या है, odd multiple of lambda by two. तो हमें डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस कहां मिलेगा, जहां odd multiple of lambda by two हो या ऑड मल्टीपल ऑफ पाई हो। दोनों बातें सही हैं, ये एंगल है, ये पाथ है।
कितना आसान हो जाता है मामला ऐसे। तो ये बात यहाँ पे पूरी समझाई है। Phase difference odd multiple of pi हो गया और path difference odd multiple of lambda by two हो गया। और यहाँ देखें तो ये आई मिनिमम लिखा है, इंटेंसिटी कितनी होगी, ये माइनस वन हुआ था तो I one plus I two minus two under root I one plus I two, I one into I two. ये डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है जो हम समझ पाए होंगे। अगला कदम बढ़ाते हैं और ये समझने की कोशिश करते हैं कोहेरेंट और इनकोहेरेंट सोर्स किसे कहते हैं। ये कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हम समझ चुके हैं। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, इसको आप नोट कर लीजिए। कई बच्चे चाहेंगे नोट करना, बिल्कुल नोट करना चाहिए, तभी दिमाग तक बातें पहुंचती हैं। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं। इसमें देखिए लिखा हुआ है कोहेरेंट और इनकोहेरेंट सोर्सेस। कोहेरेंट सोर्सेस क्या होते हैं? दो लाइट सोर्स जो सेम फ्रीक्वेंसी एमिट करें और उनके बीच में जो फेज डिफरेंस है या तो शून्य हो और अगर है तो वो कांस्टेंट बना रहे, वो क्या कहलाएंगे? Coherent source. Coherent source nature में अपने आप विद्यमान है, कहीं नहीं है ऐसा, हमें लेबोरेटरी में बनाना पड़ता है जुगाड़ करके, है ना, सीधे नहीं मिलते हैं हमको। इनकोहेरेंट क्या है? जो कोहेरेंट नहीं है वो इनकोहेरेंट है। बात समझ गए होंगे। कोहेरेंट का मतलब same frequency, phase difference constant या जीरो। अब आगे चलते हैं। हमारे इंटरफेरेंस पैटर्न में जब इंटरफेरेंस हो रहा है तो उसमें कोहेरेंट सोर्स की जरूरत ही क्यों है, ये पूछते हैं सवाल में, टेक्निकल सवाल है, बड़ा आसानी से एक्सप्लेन करेंगे हम लोग। भाई हम वाई डी एस सी कर रहे थे, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, उस इंटरफेरेंस वाले एक्सपेरिमेंट में कोहेरेंट सोर्स चाहिए ही क्यों, ना हो तो क्या हो जाएगा, कौन सा कांड हो जाएगा, वो समझते हैं। तो देखिए ये हमारी इंटेंसिटी का फॉर्मूला है और हमारा ये इंटरफेरेंस टर्म है, ये हमने समझा दिया था आपको। अब इस इंटरफेरेंस टर्म में बदलने वाली चीज तो फाई है, अलग-अलग जगहों पे फाई अलग-अलग हो जाएगा, ठीक। तो फाई के लिए there are to possibility. ये फाई का मतलब हो गया फेज डिफरेंस, सॉरी। तो फेज डिफरेंस की हम बात करें तो दोनों के बीच में जो फेज डिफरेंस होगा वो अगर कांस्टेंट है, दो कंडीशन है, या तो वो कांस्टेंट हो या वेरिएबल हो। अगर वो कांस्टेंट है, देखिए ये कॉस फाई कांस्टेंट है, अगर कांस्टेंट है तो जहां पर कॉस, कॉस फाई की वैल्यू प्लस वन आ रही होगी, कहीं पर प्लस वन आ रही होगी और उतनी बनी रहेगी क्योंकि कॉस फाई कांस्टेंट है, तो उस समय हमको मैक्सिमा मिल जाएगा। देखिए इसमें कॉस फाई वन रख दोगे तो I one plus I two plus two root I one I two, उससे ये वैल्यू निकल आएगी। आप समझ पा रहे होंगे, कुछ इसमें बड़ी बात इधर लिखता हूं। अगर कहीं पर आई हम मैक्सिमम की बात कर रहे हैं तो वैल्यू हो गई I one plus I two plus two under root I one I two, और ये वैल्यू वन हो गई मैक्सिमा के लिए। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको लिख दीजिए अंडर रूट I one का square under root I two का स्क्वायर और two under root I one under root I two. तो ये देखिए क्या चीज हो गई, Under root I one plus under root A plus B का होल स्क्वायर हो गया। बस ये मैंने कहा कहीं आप हड़बड़ा ना जाए कि ये चीज़ कहाँ से आ गई, इसी को ऐसा बना लिया है। और जब मिनिमम करोगे तो यहाँ पर वन की जगह माइनस वन रख देंगे, ये ए माइनस बी का होल स्क्वायर आ जाएगा। तो ये जो मैक्सिमा है और ये जो मिनिमम है, ये वैल्यू हमारी जब cos phi प्लस वन है तो maxima, cos phi minus one है तो मिनिमा, ये मिल गई और ये फिक्स्ड हो गई क्योंकि cos phi बदल नहीं रहा है। तो जहां पर मैक्सिमा मिल रहा है मैक्सिमा और जहां मिनिमा मिल रहा है मिनिमा, वो चीज बनी रही। तो उससे क्या रहा, हम देख पाएंगे उसको। भाई आंखों की भी लिमिट है ना, झटझट तो नहीं देख पाती। वन बाई टेंथ का इससे ज़्यादा फ्रेम जो है 21-22 से ऊपर फ्रेम आ जाए तो अलग हम समझ नहीं पाते हैं। तो आप समझ पाए ना कि एक जगह अगर मैक्सिमा बना हुआ है, टिका हुआ है, एक जगह मिनिमा टिका हुआ है, तो हम देखेंगे तो आराम से देख लेंगे ये मैक्सिमा ये मिनिमा है। ये, ये सस्टेन्ड इंटरफेरेंस या इंटरफेरेंस की जरूरत है, वरना दिखाई नहीं पड़ेगा। अच्छा, अगर दूसरा केस मान लो कॉस फाई वेरी कर रहा है, वेरिएबल है, इसके बाद वाली कहानी, अगर कॉस फाई वेरिएबल है तो कॉस फाई का एवरेज वैल्यू क्या होता है? कॉस फाई प्लस वैल्यू भी लेता है, माइनस भी लेता है, इसका एवरेज वैल्यू जीरो होता है। Throughout the one cycle बात कर लें या टोटल, तो एवरेज वैल्यू जैसे ही कॉस फाई का जीरो हो जाएगा, बात समझना, अगर हमारा कॉस फाई वेरी कर रहा है और यहां average value of cos phi, वो आई, आई एवरेज ने लिखे कॉस फाई एवरेज लिख देते हैं, कॉस फाई का एवरेज वैल्यू हमारा क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये इंटेंसिटी क्या हो जाएगी, I one plus I two, क्योंकि बाकी तो जीरो हो गया। तो जहां पर फाई बदल रहा है उस समय आपको इंटेंसिटी क्या मिलेगी, एक जैसी I one plus I two. Normally जो हमारे घरों में बल्ब लगाने पर होता है, एक बल्ब लगाया I one, दूसरा लगा दिया उतना ही प्लस आई टू, बात खत्म। एक पूरी घर में रोशनी, कमरे में रोशनी है, बढ़ गई रोशनी, एक जैसी रोशनी, यही I one plus I two है। तो इसलिए अगर इंटरफेरेंस हमको देखना है तो इंटरफेरेंस इसमें ना मिलेगा क्योंकि इसमें एक जैसा दिख रहा है, इसमें मिलेगा कहीं पर मैक्सिमम मिल रहा है, जहां मिल रहा है वहां पर मिल ही रहा है, और जहां मिनिमम मिल रहा है वहां मिल ही रहा है। तो एक जगह काली पट्टी, एक जगह ब्राइट पट्टी, जहां पर है बनी हुई है, टिकी हुई है, हम आराम से देख लेंगे। तो this is the need for coherent sources, कि कोहेरेंट सोर्सेस होगा तो, तो आपका इंटरफेरेंस बनेगा, होगा, अदरवाइज नहीं होगा और ये कांड हो जाएगा। उम्मीद है ये बात आप अच्छे से समझ पाए होंगे, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाता है। चलिए एक कदम और आगे बढ़ाते हैं और चलते हैं। अब क्या है, two independent sources can not be coherent. दो अलग-अलग सोर्स इंडिपेंडेंट ए और बी, क्या हम कोहेरेंट सोर्सेस कह सकते हैं? तो आंसर है नहीं कह सकते हैं, नहीं बनते हैं वो। क्यों? क्योंकि जो लाइट एमिट होती है ना वो एटम का मामला है। बहुत एक, एक कोई मटेरियल लेंगे, बहुत सारे मॉलिक्यूल, बहुत सारे एटम, तो मिलियंस ऑफ एटम्स, उससे भी पता नहीं कितने ज्यादा।
एक एटम में इलेक्ट्रॉन जब हायर एनर्जी से लोअर एनर्जी आता है तो वो एक फोटोन छोड़ देता है लाइट वाला। अब ये एटम एक और ये दूसरा एटम एक साथ फोटोन छोड़े, एक ही टाइप का छोड़े, ये कहां संभव है? एक क्लास के अंदर आपके 50 बच्चे होते हैं, 40, और 40 सोचने के तरीके होते हैं। अगर एक साथ पीटी वाले सर भी कराते हैं कि हाथ ऊपर करो हाथ नीचे करो, तो भी एक मिनट के बाद कोई डेढ़ा मेढ़ा कर धीरे धीरे करता है, कोई सोचता करे ही ना तो अच्छा है। 40 बच्चों में ये कांड होता है, एक जैसा मन नहीं करता करने का, बड़ा मुश्किल जबरदस्ती कराया जाता है। तो जहां पर 40 मिलियन और 40 बिलियन का मामला है, वो एक साथ कहां हो पाएगा? तो एट रैंडम होता है, कब फट से निकल गया फोटोन, कब फट से निकल गया इससे फोटोन, क्या मालूम। तो कभी भी दो इंडिपेंडेंट सोर्सेस एक साथ ऐसी जैसी लाइट निकालें वैसी निकालते रहें, ये संभव नहीं है कि पहले सेकंड इसने निकाला, दो सेकंड बाद ये निकालेगा तो दो सेकंड बाद ये भी निकाले, काय को निकाले, अपनी मर्जी का मालिक वो, अपनी मर्जी का मालिक वो। इसलिए दो इंडिपेंडेंट सोर्सेस कभी भी कोहेरेंट नहीं हो सकते। ये बात इसके अंदर लिखी है जो मैंने प्यार से आपको समझा दी है। अब एक कदम और आगे चलते हैं। लिखा है condition for obtaining two coherent sources of light. अब हमको लेबोरेटरी में दो कोहेरेंट सोर्सेज बनाने ही हैं, वरना इंटरफेरेंस करा नहीं पाएंगे। तो हम कैसे बना सकते हैं? पहली कंडीशन क्या होती है, एक सोर्स से ही दो सोर्स बना लो, मदर सोर्स ले लो सोर्स, और उसी का स्प्लिट कर दो एस वन एस टू। एक स्लिट रखी, उससे रोशनी निकल रही, उसके आगे दो स्लिट रख दी, तो उसी से दो स्लिट दो रोशनी निकल गई। तो ये हमारा भाई जो भी कार्यक्रम होगा एस में वही एस वन एस टू में होगा, तो कोई फर्क ही नहीं है। तो the two source of light must be obtained from a single source by some method. कई मेथड होते हैं इसके, उस मेथड से। दूसरा, सोर्स की मोनोक्रोमेटिक लाइट होना चाहिए, कलर एक ही हो उसके अंदर, क्योंकि डिफरेंट कलर होंगे तो इंटरफेरेंस जब होने जाएगा ना तो गड़बड़ ये हो जाएगी कि सब एक दूसरे से घुल मिल जाएंगे कलर, हम देख ही नहीं पाएंगे इंटरफेरेंस पैटर्न। तीसरी बात, पाथ डिफरेंस बहुत बड़ा नहीं होना चाहिए, वो 30 सेंटीमीटर से छोटा होना चाहिए, अदरवाइज पाथ डिफरेंस कांस्टेंट नहीं रह पाएगा। तो ये कंडीशंस हो गई जो हमें ध्यान रखनी होगी जब हम, जब हम दो कोहेरेंट सोर्सेज बनाएंगे, तब मामला बनेगा। आगे चलते हैं, थ्योरी ऑफ इंटरफेरेंस फ्रिंजेस की बात कर लेते हैं, कहां पर कितनी चौड़ी कितनी हल्की इसकी बात कर रहे हैं। तो ये इसका डेरिवेशन हमारे कोर्स में नहीं है। अब देखिए ये एस वन एस टू दो सोर्सेस थे, मैं इस पर रिलेट कर लेता हूं। ये देखिए दो सोर्सेस थे, कोहेरेंट सोर्सेस, एस से निकाले थे, कोहेरेंट हो गए। अब किसी, ये इसका सेंटर है, आप ध्यान रखना, आप पीवीआर में फिल्म देख रहे हो, टॉप पर कैमरा लगा हुआ है, तो पिक्चर हॉल का टॉप व्यू है। तो यहां पर अगर आपको यहां से किसी पॉइंट पी पर आपको निकालना है, इन दोनों wave, wave number one wave number two के बीच में कितना पाथ डिफरेंस है, तो वो जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला आपका ये है। ये तो इस कलर से दिखेगा नहीं, लेकिन फिर भी इसका डेरिवेशन आपके कोर्स में नहीं है, आउट ऑफ द कोर्स है, ठीक। तो आप इसको याद कर लीजिए, path difference between 1 and 2 किसी भी पॉइंट पर जो यहां से x दूरी पर है वो X D upon D, capital D क्या है, स्क्रीन का डिस्टेंस सोर्सेस से, और स्मॉल डी क्या है, इन सोर्सेस के बीच का gap S one D, gap between S one S two, और एक्स हो गया जो सेंटर से कितना खसके हैं हम, तो वहां पर हम पाथ डिफरेंस निकाल सकते हैं। इसको याद रखिएगा, एक्स डी अपॉन डी। अब देखिए हमने पहले पढ़ा था कि कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए हमारा क्या होना चाहिए, एन लेमडा के बराबर। तो इसी को अगर हम फॉर कंस्ट्रक्टिव बात करें तो पाथ डिफरेंस को हम एन लेमडा के बराबर रख दें, तो ये वैल्यू यहां क्या आ जाएगी, x is equal to N lambda D upon small D. ये क्या है, for constructive interference, constructive interference. यही बात देखिए यहां लिखी है। तो कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए जहां पर ब्राइट फ्रिंज मिलने वाली हैं वो यहां से कितनी दूरी पर होगी, ऐसे निकाल रहे हैं। अगर एन लिखा है, तीसरी ब्राइट फ्रिंज कितनी दूरी पर है, तो एन की वैल्यू 3 रख दो, तो यहां से दूरी निकल आएगी। बात समझ में आ रही है। अब इसी को हम पकड़ें डिस्ट्रक्टिव डार्क फ्रिंजेस के लिए, पहला ब्राइट के लिए था, तो डार्क के लिए हम जानते थे कि जो पाथ डिफरेंस होता था वो odd multiple of lambda by 2 था, तो odd multiple of lambda by 2 लगा दो, तो इससे ये एक्स एन डैश निकल आएगा। तो ये फॉर्मूला किसके लिए है, डार्क फ्रिंज से। और बता क्या रहा है, सेंटर से कितनी दूर कौन सी फ्रिंज कितनी दूर है, और थर्ड डार्क फ्रिंज है तो वो कितनी दूर है, सेकंड है तो कितनी दूर है, पांचवी है तो कितनी दूर है। ये फॉर्मूले बड़े इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। मेरे ख्याल से ये बात आप, अ, पकड़ पाए होंगे। All three things are very important slide. इस पे न्यूमेरिकल भी आएंगे और बिना जानकारी के आप इसको कर नहीं पाएंगे। ठीक है, आप ये बात सीख गए। अब ये आता है फ्रिंज विड्थ। फ्रिंज विड्थ का भी डेरिवेशन नहीं है। फ्रिंज विड्थ का मतलब होता है जो भी पट्टी बन रही है डार्क या ब्राइट, उसकी चौड़ाई कितनी है, है ना, फ्रिंज विड्थ। उसको बीटा से दिखाते हैं और बीटा की वैल्यू है D lambda upon D. Small D है सोर्सेस के बीच सेपरेशन, कैपिटल डी है स्क्रीन उससे कितनी दूर है। तो beta is equal to D upon D lambda by D, और लेमडा निकालने के लिए बीटा डी बाई डी का इस्तेमाल हम लोग कर लेते हैं एक्सपेरिमेंट के लिए। एक्सपेरिमेंट जब करते हैं तो हम लोग फ्रिंज विड्थ निकाल लेते हैं, स्मॉल डी कैपिटल डी पता ही होता है, वैल्यू रख के लेमडा निकाल लेते हैं। तो हम जिस मोनोक्रोमेटिक लाइट का इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी वेवलेंथ कितनी है, इससे हमें पता लग जाता है। तो ये फ्रिंज विड्थ की कहानी हो गई। अब इसमें छोटे-मोटे सवाल बनते हैं, हम लोग करेंगे उसको बड़े प्यार से। तो देखिए इसको पहला सवाल लेता हूं, ग्रीन कलर। ये देखिए लिखा है in Young's double slit experiment the fringe width is found to be beta. बढ़िया है, फ्रिंज विड्थ बीटा है साहब। अब क्या कर रहे हैं ये, if the entire apparatus is immersed in a liquid, पूरा जो सिस्टम था वो पानी में डुबो दिया है। अब पानी में डुबोने से क्या होता है ना, लेमडा बदल जाती है, ये ध्यान रखना। लेमडा बदलेगी तो फ्रिंज विड्थ बदल जाएगी। तो index mu, the new fringe width will be, नई फ्रिंज विड्थ बताओ। देखिए फ्रिंज विड्थ का जो फॉर्मूला था वो था आपका D lambda D upon D, ठीक है। और नया लेमडा क्या आ जाएगा, लेमडा इन वाटर। हम ये, हम ये क्वेश्चन जानते हैं, कई बार मैंने लिखी है, mu two upon mu one is equal to lambda upon lambda two. तो लेमडा वाटर अगर निकालोगे यहां पर तो पहला लेमडा एयर अपॉन म्यू आ जाएगा। समझना यहां पर एयर के लिए म्यू वन को वन कर दो, जैसे इसके लिए लगाया म्यू टू, एयर के लिए वन, एयर के लिए वन और वाटर के लिए ये। तो लेमडा वाटर कितना हो गया, lambda air upon mu two, यही लिखा है यहां पर, ठीक है। अब ये वैल्यू हो गई चेंज, और ये वैल्यू क्या है, पहले से कम है, तो न्यू फ्रिंज विड्थ कितनी रही, न्यू फ्रिंज विड्थ। अच्छा पुरानी फ्रिंज विड्थ ये थी, तो नई फ्रिंज विड्थ जिसे बीटा वाटर कह देते हैं वो आ जाएगा lambda water into D upon D, और लेमडा वाटर का मतलब है लेमडा ए अपॉन म्यू, ये लेमडा ए है, और, अ, क्या लिखना था, डी लेमडा अपॉन डी। तो ये देखिए लेमडा ए इतनी वैल्यू तो हमारी क्या हो गई, बीटा अपॉन म्यू। तो answer is beta upon mu, बड़े आसानी से। तो ये option number C is correct. तो ये आपको अंदाजा होना चाहिए, एक कॉन्सेप्ट फ्रिंज विड्थ का, एक कॉन्सेप्ट रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का, दोनों मिक्स करके सवाल लगा है। मैं हट जाता हूं, अगला सवाल कराता हूं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट था। अगला सवाल तो और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अक्सर वो आता है, कई बच्चे गलती करते रहते हैं। तो देखिए समझते हैं, लिखा है beam of light consisting of two wavelengths 6500 angstrom and बावन fifty two hundred angstrom is used to obtain slit experiment. ठीक है, the distance between the slits is 2, ये स्मॉल डी दे रखा है, and the distance between the plane of the slits and the screen ये कैपिटल डी दे रखा है। ठीक है साहब, पहली बात पूछ रहा है find the distance of the third bright fringe on the screen from the central maximum for the wavelength 6500 angstrom. ये बड़ा सरल सवाल है। पहला वाला हम जानते हैं कि ब्राइट फ्रिंज के लिए एक्स एनथ के लिए हमारा एन Lambda D upon D formula होता है। तो हम यहाँ तीसरी ब्राइट फ्रिंज की बात कर रहे हैं। थ्री इंटू लेमडा, लेमडा कितना है, किसके लिए, वेवलेंथ के लिए बोल रहा है, पैंसठ सौ के लिए, तो सिक्सटी फाइव हंड्रेड इंटू टेन की पावर माइनस टेन, और कैपिटल डी है 120 सेंटीमीटर यानी 1.2 मीटर, और स्मॉल डी है 2 मिलीमीटर, तो 2 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो ये एक्स थ्री की जो वैल्यू आएगी आफ्टर कैलकुलेशन 0.117 सेंटीमीटर, या आप लिख सकते हैं 1.17 मिलीमीटर। ये क्वेश्चन काफी आसान था तो इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं हुई, इतना तो कर ही लेंगे ऐसी हम उम्मीद करते हैं। नेक्स्ट वाले क्वेश्चन में थोड़ी समझदारी दिखानी पड़ेगी। Find that, uh, what is the least distance from the central maxima, central maxima से वो least distance where the bright fringe due to both the wavelength coincide, जहां पे दोनों की ब्राइट, ब्राइट फ्रिंज कोइंसाइड कर जाए। मान लीजिए एक की तीसरी बन रही होगी तो एक की चौथी, पांचवी, छठी बन रही होगी, वो कोइंसाइड कर जाए, उस चीज को हम पकड़ेंगे और वो हम मिनिमम डिस्टेंस निकालेंगे। तो यहीं से कर लेते हैं। चलिए नंबर टू, हम ये लेट कर लेते हैं कि let N one fringe of, uh, 6500, पहला वाला पैंसठ सौ था ना, हाँ, angstrom will coincide N two bright fringe of बावन सौ एंगस्ट्रॉम। ये, ये भी ब्राइट फ्रिंज ही है ये, यानी इसका मतलब क्या रहा, N one beta one is equal to N two beta two. बात समझे ना, एक फ्रिंज की चौड़ाई है और मान लो पांचवी फ्रिंज है तो पांच फ्रिंज विड्थ चलनी पड़ेगी ना ऊपर, तब तो वहां पहुंचोगे। एन वन बीटा वन, इस तरीके से इसका एन वन बीटा वन और दूसरे की ब्राइट है तो एन टू बीटा टू, भाई उसका beta two N two type आप पहुंचे वहां पर, तब आपकी ब्राइट फ्रिंज बनी है। अच्छा एक चीज और यहां पे ध्यान रखिएगा, जो फ्रिंज विड्थ मैंने बताई है beta D lambda by D, ये डार्क के लिए और ब्राइट के लिए सेम होती है, है ना। डार्क और ब्राइट के लिए चौड़ाई सेम होती है डी लेमडा बाई डी, चाहे डार्क फ्रिंज की बात करें चाहे ब्राइट फ्रिंज की बात करें। <coughs> अब यहां इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं और कलर भी चेंज कर लेते हैं। अब इसको लिख सकते हो एन वन बीटा वन का मतलब फ्रिंज विड्थ है, बीटा ये समझ रहे हैं ना, बीटा वन और बीटा टू ये डिफरेंट फ्रिंज विड्थ्स हैं, और ये फ्रिंज विड्थ्स क्या होती है, डी लेमडा बाई डी। तो N one D lambda one upon D और ये N two D lambda two upon D. तो देखिए डी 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 कट गया और N one upon N two is equal to lambda two upon lambda one आ गया। अब लेमडा टू की वैल्यू थी पैंसठ सौ और ये थी बावन सौ, तो ये वैल्यू कितनी आ गई फाइव अपॉन फोर। देख पा रहे हैं आप, तो सही रखा है। देखिए lambda two upon lambda one, N one N two lambda two पैंसठ, नहीं लेमडा टू बावन सौ थी, उल्टा लिख गए हैं। लेमडा टू की वैल्यू थी फिफ्टी टू हंड्रेड और इसकी थी पैंसठ सौ, तो ये वैल्यू हो गई चार अपॉन पाँच। अब इससे मिनिमम डिस्टेंस लेंगे, ये, ये फॉर्मूला हमेशा याद कर लीजिए, इतनी वर्किंग की जरूरत नहीं, मैंने समझाया है आपको। अब अगली बार सवाल आवे तो इतना नहीं लिख के धाएं से ये लिख दीजिएगा N one upon N two equal to lambda two upon lambda one, और फटाक से सवाल हो जाएगा आपका। अब इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि लीस्ट के लिए फोर ले लो, for least number N one की वैल्यू कितनी फोर और एन टू की वैल्यू पांच, तो ये बैठ जाएगा। इसके लिए हम क्या कह सकते हैं, four, four, fourth fringe of पहली वाली सिक्सटी फाइव हंड्रेड जो थी उसकी डिस्टेंस ले लो, या पांचवी नंबर टू की ले लो, वो डिस्टेंस निकल आएगा। तो हम N one is equal to four ले रहे हैं फॉर लीस्ट डिस्टेंस 6500 एंगस्ट्रॉम के लिए, पैंसठ सौ था, कितना था for fourth fringe, bright fringe. तो यहां पर जो वैल्यू निकली, मैं एक्स डैश लिख दे रहा हूं, वो वैल्यू हो गई four into beta one, four, D lambda D upon D. तो फोर लिखा, लेमडा था पैंसठ सौ एंगस्ट्रॉम। ये बड़ा अच्छा सवाल है लेकिन आना जरूरी है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। वन पॉइंट टू, वरना पता लगा आप वीडियो भी देखें और मजा भी ना आए। स्मॉल डी की बात करते हैं, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। अब इसको सॉल्व करोगे zero point one five six centimetre या मिलीमीटर में कहें तो one point five six M M आपका आंसर आ जाएगा। यहां पर आप ले रहे हैं तो चौथी पैंसठ सौ की ले सकते हैं या पांचवी बावन सौ की ले सकते हैं, रिजल्ट सेम आएगा, आंसर विल बी सेम। बात समझ रहे हैं ना, मैंने क्या किया है, चौथी ले लिए पैंसठ सौ की, आप चाहें तो पांचवी ले लें बावन सौ की, एन टू के लिए पांच, तो भी आंसर वही आएगा। तो इसको आप नोट कर लीजिए, इंपॉर्टेंट सवाल है। अगर ये पहले आपने नहीं किया है तो ये करना मुश्किल होता है, इसलिए एक बार लगा लेंगे तो हलवा लगने लगता है फिर, मतलब कम से कम प्रैक्टिस करेंगे तो हलवा लगेगा। इसको आप नोट कीजिए, आगे की चर्चा जारी रखते हैं। मेरे ख्याल से आप इसको नोट कर पाए होंगे, थोड़ा ऊपर करते हैं, पॉज करिए, नोट करिए।
और ये रहा मामला, पॉज करें और इसको नोट डाउन कर लीजिए। चलिए आगे चलते हैं, अगले स्टेप पे हम लोग आ जाते हैं बेटा। अब अगले में क्या है, सस्टेन्ड इंटरफेरेंस पैटर्न। तो सस्टेन्ड इंटरफेरेंस पैटर्न का मतलब क्या होता है, जहां पर ब्राइट फ्रिंज है वहां ब्राइट फ्रिंज बनी रहे, जहां पर डार्क फ्रिंज है वहां डार्क फ्रिंज बनी रहे, तो हम बोलते हैं सस्टेन्ड इंटरफेरेंस पैटर्न है। ये नहीं कि ब्राइट वाली बदल रही है तो हम देख कैसे पाएंगे। अब इस सस्टेन्ड फ्रिंजेस के लिए कुछ कंडीशंस हैं जो लागू होती हैं, जैसे कंडीशंस फॉर सस्टेन्ड इंटरफेरेंस से पूछी जाती हैं, इसलिए मैं पूरी ताकत से आपके लिए ला रहा हूं। There are two sources should continuously emit wave of same frequency और wavelength. दोनों जो सोर्सेज हैं सेम फ्रीक्वेंसी की लाइट एमिट करें सस्टेन्ड इंटरफेरेंस के लिए, कोहेरेंट होने चाहिए और amplitudes equal for better contrast, हमारे जो एम्पलीट्यूड्स हैं वो इक्वल होने चाहिए। तो क्या होगा, जहां पर डिस्ट्रक्शन होगा ए वन ए टू एकदम किल कर देंगे, जीरो मिल जाएगा आपको। तो एक जगह कायदे का काला काला मिलेगा, एक जगह ब्राइट, तो अच्छा कंट्रास्ट मिलेगा आपको, तो अच्छा रहेगा। और, अ, दोनों सोर्सेज शुड बी नैरो, हमारे जो स्मॉल डी की वैल्यू हो-, होनी चाहिए वो कम होनी चाहिए, ठीक, जिससे कि आपको अच्छा कंट्रास्ट मिल जाए। जैसे फ्रिंज विड्थ देखते थे ना, D lambda upon D, D अगर आपका छोटा होगा तो बी थोड़ा सा बड़ा मिलेगा, तो देख पावेंगे आप। The interfering waves must travel nearly along the same direction, एक ही डायरेक्शन में ट्रेवल करें, अपोजिट डायरेक्शन में हुई तो ना मिलेगा। मोनोक्रोमेटिक लाइट रहे और D must be small and D must be large, इसीलिए कि फ्रिंज विड्थ बड़ी मिले, डी छोटा और कैपिटल डी बड़ा, जिससे आपको फ्रिंज विड्थ मिल पाए। ये सस्टेन्ड इंटरफेरेंस पैटर्न की कहानी थी। आगे चलते हैं, देखिए अब एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज आती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वेरी इंपॉर्टेंट भी लिख दूं। इन इंटरफेरेंस पैटर्न में जो ये इंटेंसिटी ग्राफ है, कहां कहां आपको इंटेंसिटी कैसे कैसे मिल रही है ब्राइट और डार्क पर, और इसी का एक और डिफ्रैक्शन जब पढ़ेंगे तो उसका भी एक इंटेंसिटी ग्राफ आता है। ये दोनों इंटेंसिटी ग्राफ का कंपैरिजन और फोटो बनाने को बहुत आता है आपके यहाँ, तो उसको पकड़े रहिएगा। ये ग्राफ देख लीजिए, सेंटर पर आपको मिलती है क्या, ब्राइट फ्रिंज, और सारी फ्रिंज विड्थ सेम होती हैं और इंटेंसिटी भी सबकी सेम है। ब्राइट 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 जहां जहां मिल रही है सब एक इंटेंसिटी की है। जो डार्क है, अगर काली है तो काली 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 एक जैसी है। डिफ्रैक्शन में ऐसा नहीं होगा, आप देखेंगे यहां पर समझ पाए ना, सेंट्रल फ्रिंज विड्थ जितनी भी है सबकी बराबर है फ्रिंज विड्थ, साथ में इंटेंसिटी थ्योरेटिकल ग्राउंड्स की बात करें तो सब पर एक जैसी है। तो ये देखिए, फर्स्ट ब्राइट फ्रिंज सेंटर, फिर ब्राइट फ्रिंज, फिर ब्राइट फ्रिंज, फिर ब्राइट, फिर ब्राइट, और कहां कहां ब्राइट मिल रही है वो हम, मैंने आपको बता दिया था। ब्राइट मिलने के लिए क्या होता है, लैम्डा बाई टू का इवन मल्टीपल। तो ब्राइट के लिए यहां ब्राइट जाएंगे तो लैम्डा बाई टू का इवन मल्टीपल कितना आ जाएगा, Path difference d lambda upon d, lambda by two का इवन मल्टीपल वो मिल जाएगा। इस तरीके से ये बना हुआ है। इस तरफ इंटेंसिटी ग्राफ, इस तरफ है डिस्टेंस फ्रॉम सेंटर। तो ये देखिए I max क्या मिलेगा, दोनों का एम्पलीट्यूड अगर बराबर है तो के कोफिशिएंट ए प्लस ए का ए स्क्वायर और फोर के स्क्वायर जो कि कांस्टेंट है। हर जगह इंटेंसिटी सेम है सारी ब्राइट फ्रिंजेस की। Intensity of dark fringe A A zero. तो इससे क्या समझे, intensity of all bright fringes are same. Intensity of bright fringe अगर जीरो है तो जीरो है, अगर जीरो नहीं है, कुछ है कम जितनी भी, तो वो सब जगह सेम है। तो इंटरफेरेंस पैटर्न में इंटेंसिटी सेम होती है, ये बात हम सीख पाए हैं। अब ये कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी की बात करते हैं, ये भी आपके यहाँ बड़ा तिकड़म पूछा जाता है, तो मैं पूरा डिटेल्ड One Shot बना रहा हूं जिससे जल्दी कुछ भी ना छूटे आपका। अब ये पूछते क्या है कि भाई जो इंटरफेरेंस पैटर्न हुआ है उसमें क्या एनर्जी कहीं लॉस कर गई है? तो इसका आंसर है नहीं, एनर्जी कंजर्व है। एक जगह अगर अंधेरा किया है तो उसकी जो बची एनर्जी वो ब्राइट में ऐड कर दी गई है, तो ब्राइट वाली उतनी ज्यादा ब्राइट हो गई है, डार्क वाली उतनी डार्क हो गई। यानी जैसे गड्ढा खोदते हो तो गड्ढा, अगर आपने कहीं गड्ढा खोदा, उसकी मिट्टी निकाल के कहीं टीला बना दिया, तो है तो समतल, एक का मिट्टी एक जगह ऊंचा कर दिया, एंड मिट्टी will same, मिट्टी will be same. Are you getting my point ना? अगर आप यहां पर एक गड्ढा कर दें ऐसे सपोज करिए, और इसका बगल में टीला बना दें ऐसे, तो मिट्टी तो अब भी सेम है, पहले फ्लैट था, अब गड्ढा खोद दिया तो ये ब्राइट फ्रिंज, ये डार्क फ्रिंज, तो एनर्जी कंजर्व रहती है। इसको कैसे प्रूव करते हैं वो भी मैं झट से दिखा देता हूं, छोड़ूंगा नहीं। ये देखिए I max की वैल्यू होती है A one plus A two का होल स्क्वायर। हमने देखा था कि I max कितने के बराबर है, I minimum A one minus A two का होल स्क्वायर। अब हम इसका एवरेज, ये कब हो रहा है, जब इंटरफेरेंस हो रहा है, इंटरफेरेंस हो रहा है तब हम I max और आई मिनिमम की बात करते हैं। अब इसका एवरेज लेना हो तो I max I minimum का एवरेज ले लिया, ये देखिए इसका average A I one plus I two upon two, यानी I max plus I minimum upon two. और इसको जब सॉल्व करेंगे, यहाँ पे साफ दिख रहा है, तो हमारी ये वैल्यू आ जाएगी इससे, क्योंकि ये A one plus A two का होल स्क्वायर करोगे तो plus two A one A two या minus two A one A two cut जाएगा, और ये टू ए वन आएगा, नीचे से टू कट जाएगा, तो A one plus A two का होल स्क्वायर। अब यहां पर देखिए जब इंटरफेरेंस नहीं हो रहा है, इंटरफेरेंस नहीं हो रहा है, इस समय ये कहानी क्या है भाई, इंटरफेरेंस नहीं होता है तो आई बराबर I one plus I two होता है, इंटेंसिटी जुड़ जाती है, तो I one square plus I two square. अब ये वैल्यू और ये वैल्यू देखिए बराबर है, इसका साफ मतलब है कि एनर्जी कंजर्व है, ये मैथमेटिकली शो कर दिया गया है, ठीक। तो एनर्जी कंजर्व रहती है, घटती बढ़ती नहीं है, बस एक जगह से निकलकर दूसरी जगह ऐड हो जाती है। तो एनर्जी कंजर्वेशन ये फॉलो करता है इंटरफेरेंस पैटर्न में, जो मैंने आपको समझाया। आगे की बात करते हैं हम लोग। अब एक बड़ा फॉर्मूला आता है इंपॉर्टेंट, और इस पे सवाल भी आते हैं, बड़े आसान होते हैं। तो I max upon I minimum कीजिए, A one plus A two का whole square, A one minus A two का होल स्क्वायर, अभी देखा था पीछे हमने। अब यहां अगर आप डिवाइड कर दीजिए ए टू से ऊपर नीचे, ए टू स्क्वायर से, A one upon A two plus one, A one upon A two minus one, इसको कभी-कभी आर भी लिख देते हैं, A one upon A two को R plus one R minus one. और दूसरा इंटेंसिटी वाला फॉर्मूला याद कर लीजिए, under root I one plus under root I two, ये मैक्सिमम इंटेंसिटी का स्क्वायर, इसको ऐसे भी लिख सकते हो under root I one under root I two का square upon I one minus under root I two का स्क्वायर। ऊपर वाली मैक्सिमम, नीचे वाली मिनिमम, बस जहां जो इस्तेमाल होगा लगा देंगे। और यहां पर the intensity of light through a slit, जो स्लिट के थ्रू इंटेंसिटी जाती है वो स्लिट विड्थ के प्रोपोर्शनल होती है। देखिए तो if omega one and omega two are the widths of the two slits, तो omega one upon omega two I one upon I two हो जाएगी। ज्यादा चौड़ी तो ज्यादा लाइट जाएगी, सिंपल सी बात। तो ये बात इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इस पर न्यूमेरिकल्स आते हैं छोटे छोटे, छोटे वाले दोनों जो हम करते हैं। तो ये न्यूमेरिकल आ गया जो हम करके आपको दिखाते हैं। तो यहां पकड़ लेते हैं। In a Young's double slit experiment setup, the intensity of the light waves from two coherent sources are in the ratio of nine is to one. तो I1 upon I2 की वैल्यू कितनी है? नौ अपॉन एक। Find the ratio of the intensity of the bright and dark fringe in the interference pattern. हमसे पूछा I max upon I minimum. Bright का मतलब I max होता है और डार्क का मतलब I minimum होता है। इसका हमको रेशियो पूछा है। तो ये समझ गए होंगे ना, ब्राइट डार्क। इसका मतलब क्या हो जाता है, अभी हमने पीछे देखा था, under root I one plus under root I two upon under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। बढ़िया। अब यहां देखिए I one को लिख सकते हो नाइन, मैं सीधे कर सकता हूं लेकिन आपको समझाने के चक्कर में हूं। I one को नाइन आई टू लिख सकते हो। तो यहां वैल्यू हमने पुट की I one की जगह under root nine I two, और ये तो आई टू था ही साहब, ये I one की जगह नाइन आई टू और ये रहा माइनस ये I one I to, ठीक है, और ये रहा स्क्वायर। थोड़ा नीचे जाना पड़ेगा, जो मैं चाहता हूँ ना जाना पड़े। अब यहाँ से देखिए रूट हटाओगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, अ, तीन, three I two plus I two upon three I two minus I two, नहीं तो रूट लगा ही हुआ है, तो मुझे लिखना चाहिए तीन root I two plus root I two upon three root I two minus root I two. अब देखिए ऊपर नीचे से रूट आई टू सब काट दो, कॉमन ले लो रूट आई टू और ऊपर नीचे कट गया, तो ऊपर वैल्यू कितनी बची, three plus one upon three minus one. तो ऊपर देखिए चार है, नीचे दो है, चार अपॉन दो, दो ही है ना, हाँ, तीन माइनस वन, तो वैल्यू कितनी आ गई देखिए, दिस इज फोर का स्क्वायर, या क्या लिखना चाहिए हमें, अ, चार अपॉन दो का स्क्वायर, जगह फिर कम पड़ गई <laughs> इसकी बात करते हैं, तो ये चार, ये दो बचा तो वैल्यू हो गई फोर, यानी इसको क्या लिखोगे, फोर इज टू वन। तो I max upon I minimum की वैल्यू है फोर अपॉन एन। देखिए ये जो मैंने लिखा है, ये किया है, ये आप और प्रैक्टिस के बाद ये सब करना ही नहीं पड़ता है, क्योंकि ये चाहो तो इसको आई टू से, रूट आई टू से डिवाइड कर सकते हो, इसी फ्रैक्शन में चला आएगा। बहुत आसान है। ये मैंने बस इस कैलकुलेशन जबरदस्ती करके दिखाया है जो आप चुटकियों में कर सकते हैं। Answer four is to one आ गया जो आप देख पा रहे हैं। अगली बातचीत देखनी पड़ेगी बाजू से कि अगला सवाल हमारे लिए क्या है, इसका सेकंड पार्ट उसको भी देखते हैं, यहां ले आते हैं। चलिए अब बोल रहा है कि monochromatic light of wavelength 600 nanometre is incident from air on a water surface. Air से वाटर सरफेस में इसको हमने डाला है। If the refractive index of water four by three, water का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है चार बटे तीन, then find the wavelength of the refracted light. ये तो बहुत ही सरल है क्योंकि हम जानते हैं जो वेवलेंथ इन वाटर है जो आएगी लैम्डा एयर अपॉन म्यू, तो लैम्डा ए लिखा है क्या 600 नैनोमीटर है, तो 600 नैनोमीटर फोर बाई थ्री, तो तीन ऊपर अट्ठारह सौ अपॉन चार, तो कितना आ गया बेटा, चार चौक सोलह, साढ़े चार सौ नैनोमीटर। ये आपका देखिए आंसर हो गया है। इस तरह से सवाल आएंगे, आराम से कर लीजिए। अगला एक सवाल और करेंगे, तो इसको आप नोट कर लीजिए, पॉज कर लीजिए वीडियो और फिर नोट करिए। नोट कर चुके होंगे, इसको थोड़ा ऊपर ले जाते हैं जिससे पूरी बात आपकी समझ में आती रहे। तो ये साहब आप इसको नोट कर पाए होंगे। इसका अगला सवाल भी लेते हैं, बिल्कुल यही जो सवाल था ऐसा ही सवाल आपको दिखाई पड़ेगा। तो ये देखिए यहां पर भी लिखा है the intensity of the light coming from one of the slits is a wide AC experiment is double the intensity of the other, यानी I one की वैल्यू है टू आई टू के बराबर। I one upon ये इतने ही ले लो, वैल्यू पुट कर देंगे। पूछ क्या रहा, find the ratio of maximum and minimum. ये रहा मैक्सिमम, ये मिनिमम, जो अभी सवाल हम लोगों ने किया था बिल्कुल सेम है। Under root I one plus under root I two, under root I one minus under root I two का स्क्वायर। अब यहां पर आप I one की जगह टू आई टू डाल दो, बहुत ही सरलता के साथ, माइनस रूट आई टू। अब आप इतने समझदार हैं, मैं थोड़ा डायरेक्ट लिखूंगा, रूट टू प्लस वन आ जाएगा ऊपर, नीचे आ जाएगा root two minus one, root two cut जाएगा जैसा आप देख पा रहे हैं, और इसको सॉल्व करोगे तो अप्रॉक्सीमेटली थर्टी फोर आ जाएगा, जो आपके लिए आंसर है। इसको नोट कर लीजिए, पॉज करके अगला, अ, अगली जो भी टॉपिक है या सवाल है उसको हम लोग करते हैं। बहुत अच्छी बात है, हो गया। अब अगली बातचीत की तरफ बढ़ते हैं। ये है interference pattern with white light. अगर हमने मोनोक्रोमेटिक लाइट नहीं ली, व्हाइट लाइट ले ली, तो व्हाइट लाइट लेने में क्या होता है, उसके अंदर तो मेजरली सात होते तो इनफाइनाइट कलर हैं, मेजरली सात कलर होते हैं। अब जो सेंटर है, मैं यहाँ पे फोटो दिखाऊं, जो आप S one S two source लेके बैठे हैं, ये फोटो खींची व्हाइट कलर, यहां पर आप, अ, ऐसे बना देते हैं, ये S one S two source हैं और व्हाइट सोर्स व्हाइट कलर ये डाला, तो इसके जो सेंटर पर आपका बनेगा यहां, यहां तो क्या होगा कि पाथ डिफरेंस जीरो होता है, इस वजह से यहां पर मैक्सिमा होगा, तो सातों कलर एक साथ मिलेंगे सेम फेज में, तो यहां पर क्या होगा, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, तो सातों का मैक्सिमम यानी ब्राइट फ्रिंज, सेंटर पर आपको मिल जाएगी ब्राइट फ्रिंज। अब इसके बाजू में क्या होगा, इसके जस्ट बगल, तो जस्ट बगल आनी है डार्क फ्रिंज, ब्राइट के बाद डार्क आती है, तो डार्क किस कलर की होगी, प्रोमिनेंटली या डोमिनेंटली। आपने और हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा है, डार्क, डार्क फ्रिंज के लिए यह मतलब रहा कि किसका डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस हो रहा है वो समझते हैं। तो डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के लिए हमारे पास जो पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला था डिस्ट्रक्टिव के लिए, डिस्ट्रक्टिव वो था odd multiple of lambda by two, इस पे होता था डिस्ट्रक्शन। हम जानते हैं कि lambda violet is less than lambda red, भाई सबसे छोटा तो वायलेट होता है ना, तो सबसे, क्योंकि लैम्डा छोटा है इसलिए सबसे पहले किसका डिस्ट्रक्शन होगा? वायलेट का। लैम्डा पहले आ जाएगा ना, लैम्डा बाई टू। अगर मैं ये मान के चलूं कि सात हजार, अ, लैम्डा रेड है और चार हजार लैम्डा वायलेट है, तो चार हजार का आधा दो हजार एंगस्ट्रॉम पहले आएगा, सात हजार जो रेड के लिए उसका पैंतीस सौ बाद में आएगा। तो सबसे पहले डिस्ट्रक्शन किसका होगा? वायलेट कलर का। तो इसके बाजू में वायलेट वाला कलर या उस तरफ जो डोमिनेंट कलर है वो सब उड़ जाएंगे। तो अगर किसी स्पेक्ट्रम में सातों कलर मिलाकर व्हाइट मिलता है और वायलेट हटाते जाओगे तो रेड की तरफ बढ़ता जाएगा। यही तो होता है स्पेक्ट्रम। देखिए सबसे छोटी वेवलेंथ वायलेट, सबसे बड़ी वेवलेंथ रेड और इसके अंदर विबग्योर। तो अगर आप ये वायलेट वाला हटाओगे, ये साफ कर दोगे तो it will shift to the red colour. तो आपको सेंटर के पास यहां पर अगला जो स्पॉट मिलेगा वो दोनों तरफ आपको रेड मिलेगा, रेड का डोमिनेंस मिलेगा, रेडिश मिलेगा। और उसके जैसे जैसे आगे जाओगे रेडिश के बाद अगला स्टेप थोड़ा बहुत जो आएगा वो वायलेट की तरफ जाएगा और थोड़ी देर बाद आपको सब वाइट लाइट मिलेगी, क्योंकि सब घसड़ पसड़ हो जाएंगी लाइट एक दूसरे में, एक दूसरे के ऊपर चढ़ना शुरू कर देंगी। तो you will get same intensity. मतलब क्या रहा? सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज वाइट, उसके सबसे करीब वाला कौन सा कलर? रेड डोमिनेंस, क्योंकि वायलेट का डिस्ट्रक्शन हो गया। थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो वायलेट आ जाएगा, रेड का डिस्ट्रक्शन हो जाएगा। उसके बाद पता लगा सब एक जैसी लाइट मिलेगी, यानी वाइट लाइट। ये कहानी होगी आपकी वाइट लाइट के इंटरफेरेंस में। तो इसको भी आप नोट कर लीजिए। तो बच्चों उम्मीद है आप इसको नोट कर पाए होंगे। चलते हैं अब लास्ट टॉपिक पर, और लास्ट टॉपिक क्या है? Diffraction of light. तो डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है कि अगर आप लाइट के आगे कोई ऑब्स्टेकल लगाते हैं तो जो ऑब्स्टेकल है उसकी तरफ लाइट मुड़ जाती है, यानी शेडो एरिया में घुस जाती है थोड़ी सी। यही कहलाता है डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। जैसे मैं समझाऊं, यहां पर मैं रेड कलर लेता हूं, देखिए यहां पर ये एक ऑप-, ये सोर्स है, लाइट निकल रही है और यहाँ पे ऑब्स्टेकल लगाया गया है। तो हम ये उम्मीद कर रहे थे कि ये सीधी चली जाए, लेकिन ऑब्स्टेकल की तरफ यानी शेडो एरिया में हल्की सी ये ऐसे घूम जाती है लाइट, लाइट मुड़ जाती है। तो ये डिफ्रैक्शन, कौन, को, कौन सी चीज मुड़ सकती है? वेव्स पार्टिकल नेचर में या तो जाएगा या रुकेगा। तो ये भी एक फिनोमिना एक्सप्लेन करता है वेव नेचर को। इसी तरीके से यहां भी होगा, ये ऑब्स्टेकल है, सीधी जाने की उम्मीद कर रहे थे, लेकिन ये हल्की सी यहां से ऐसे घूम जाएगी शेडो एरिया में ऑब्स्टेकल की तरफ। इस बिहेवियर को हम कहते हैं डिफ्रैक्शन, फिनोमिना को हम कहते हैं डिफ्रैक्शन। और यहां पर देखिए, यहां पर ऑब्स्टेकल लगा दिया तो ऑब्स्टेकल की तरफ शैडो में। तो ये सीधे जाने की उम्मीद कर रहे थे, थोड़ा अंदर की तरफ आ जाएगी। अब ज्यादा अंदर कर दिया मैंने, आप समझ पा रहे होंगे यहां तक। शैडो एरिया में शैडो बनेगा ना, उसके अंदर की तरफ, शैडो एरिया के अंदर की तरफ घुस जाती है। This phenomena is known as a difference, diffraction. ये डिफ्रैक्शन का फिनोमिना कब होता है? जब ये जो ऑब्स्टेकल है ये उसी ऑर्डर का रहे जिस ऑर्डर की वेव है। हमारे लाइट के केस में लाइट का जो वेवलेंथ है वो आप जानते ही काफी कम होता है, चार अगा-, चार हजार एंगस्ट्रॉम से चालू होता है। तो उसको देखते हुए अगर हमारा ऑब्स्टेकल काफी छोटा होगा तो लाइट वेव्स का डिफ्रैक्शन दिखता है, अदरवाइज नहीं दिख पाता। साउंड के लिए दिख जाता है। एक कमरे में बैठे हो, बाजू में कोई बात कर रहा हो अगले वाले कमरे में, तो साउंड घूम के आ जाती है हमारे पास, हमें दिखता है ना, लाइट नहीं आ पाएगी। अगर बगल वाले कमरे में किसी ने बल्ब ऑन किया है तो उसकी रोशनी दूसरे कमरे में नहीं मिलेगी आपको, दूसरे कमरे में नहीं मिलेगी, लेकिन साउंड घुस के चली जाएगी जहां तक संभावना बनेगी। और इसका एग्जाम्पल जो सीडी रहती है, पहले सीडी आती थी, अब भी आप जानते होंगे, सीडी को अगर आप रोशनी में इसको थोड़ा सा ऐसे ऐसे घुमाएं तो उसमें कई कलर नजर आते थे सनलाइट में, तो वो जो कलर नजर आते थे वो डिफ्रैक्शन का ही एग्जाम्पल है। तो उसको पकड़े रहिएगा, कभी पूछे कोई तो सीडी में जो कलर नजर आ रहे हैं वो डिफ्रैक्शन का ही एग्जाम्पल है। आपको कुछ और चीज मैंने एक्सपेरिमेंट दिखाने की कोशिश यहाँ की है, उम्मीद है आप इस कैमरे में पकड़ पा रहा होगा। अगर आप दो ब्लेड्स ले लें, क्योंकि ब्लेड्स के किनारे काफी शार्प होते हैं, दो ब्लेड को पैरेलली ऐसे लगा लें, और जो आपके पास एक बल्ब अगर है, <clears throat> बल्ब में फिलामेंट उसका सीधा हो, ऐसा बल्ब ले लीजिए, ट्रांसपेरेंट बल्ब हो, ट्रांसपेरेंट बल्ब आर पार दिखने वाला और सीधा फिलामेंट हो, तो उस फिलामेंट को इससे रोशनी पार कराइए। जब आप पार कराएंगे, थोड़ा सा एडजस्टमेंट करेंगे, तो पता लगा दूसरी तरफ आपको डिफ्रैक्शन पैटर्न दिखने की पूरी संभावना या दिख जाता है, क्योंकि यही डिफ्रैक्शन है। और डिफ्रैक्शन में क्या होता है, कैसे दिखता है, देखिए यहां पर एक डिफ्रैक्शन पैटर्न है, मोटे तौर पे रेड कलर की लाइट नजर आ रही है मुझे, बीच वाला सेंट्रल ब्राइट है, काफी चौड़ा है, डबल चौड़ा है साइड वाले से। क्यों डबल चौड़ा है? क्योंकि अभी थ्योरी हम पढ़ाएंगे तो उससे दिख जाएगा आपको, इतना तो दिख ही रहा है, चौड़ा है ये। ये देखिए इसकी चौड़ाई आपको, कौन सा कलर हमने पकड़ रखा है, ग्रीन ले लें, ये चौड़ाई आपको ज्यादा दिख रही है, फिर ये चौड़ाई इसकी कम, और दो तीन स्टेप के बाद दिख ही नहीं रहा है, सब लाल लाल दिख रहा है। ये डिफ्रैक्शन पैटर्न है असल का एक्सपेरिमेंट का। तो ये आपको समझ में आया होगा, diffraction through razor blades and laser light, ऐसा डिफ्रैक्शन दिखता है। फ्रिंज विड्थ यहां भी दिख रही है, सिंगल स्लिट डिफ्रैक्शन को क्या बोलते हैं, एक ही स्लिट से आपका डिफ्रैक्शन पैटर्न मिलने लगता है। तो ये आपकी कहानी है, आगे मैं समझाता हूं आपको। देखिए डिफ्रैक्शन के लिए जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपका अपर्चर यानी ये जो एक सिंगल स्लिट जो होती है, इसकी जो विड्थ है, इस विड्थ को बोलते हैं ए। अगर ये ए हमारी लेमडा से काफी ज्यादा है, लेमडा का मतलब जो वेव आप छोड़ रहे हैं, तो इसमें जो मुड़ती है ये साइड में थोड़ी मुड़ती है, कर्व नेचर साइड में आता है, देखिए थोड़ा छोटा आ रहा है। लेकिन अगर हमारा ए उसी ऑर्डर का हो जाए जिस ऑर्डर का वेव है, तो ये पूरी स्फेरिकल इन नेचर आ जाती है, और स्फेरिकल होने की वजह से इसमें डिफ्रैक्शन पैटर्न काफी प्रोमिनेंट होता है। तो अगर हमें डिफ्रैक्शन पैटर्न प्रोमिनेंटली देखना है या समझना है तो उस समय हमारा अपर्चर का साइज या जो छेद, जो स्लिट है, वो स्लिट उसी ऑर्डर की होनी चाहिए जिस ऑर्डर का वेवलेंथ है। तो हमें प्रोमिनेंटली ये चीज दिखाई पड़ेगी। यही बातें यहां लिखी हैं। विजिबल लाइट के लिए देखिए 10 की पावर माइनस सिक्स मीटर का ऑर्डर होता है, इसलिए नॉर्मली हमारे इर्द गिर्द जो चीजें होती हैं उनका इतना छोटा ऑर्डर नहीं होता है, इसलिए हमें डिफ्रैक्शन नॉर्मली नहीं दिखता है, हमें देखना पड़ता है थोड़ा सा जुगाड़ करके। साउंड का बड़ा वेवलेंथ है तो हमें साउंड का दिख-, दिखता रहता है, जैसे मैंने आपसे बातचीत की थी। अब कुछ यहाँ फॉर्मूले, इसका भी डेरिवेशन हमारे कोर्स में नहीं है, फॉर्मूला याद कर लीजिए केवल कि देखिए सिंगल स्लिट है, ये NCERT का डायग्राम, ये किताब का, ये एक यहाँ पर स्लिट है सिंगल, इसकी स्लिट का अपर्चर ए है, जैसा मैंने आपको बताया। यहां की वेव्स और यहां से जो वेव्स होती हैं ये यहां पर कहीं पर मीट कर रही हैं, उनके बीच में कितना फेज डिफरेंस आ रहा है, पाथ डिफरेंस बात करें तो ये पाथ डिफरेंस का फॉर्मूला होता है P is equal to A sine theta. ये फॉर्मूला डेराइव कैसे हुआ इसकी चिंता हमको नहीं करनी है। तो ये, ये फॉर्मूला यानी P point पर कितना पाथ डिफरेंस है A sine theta. Theta क्या है, सीधे मिला दीजिए, थीटा सब दूर होता है इसलिए एक ही जैसा होता है, ये देखिए थीटा थीटा थीटा, तो इसको सीधे मिला देंगे, this angle is will become theta. तो P is equal to A sine theta. अब देखिए एक बात ध्यान रखिएगा कि इसमें जो मैक्सिमा होता है ये इंटरफेरेंस का उल्टा काम चलता है, मिनिमा में भी उल्टा चलता है। वहां पर देखिए मैक्सिमा आता था even multiple of lambda by two, इसमें आएगा odd multiple of lambda by two. यहां देखिए मैक्सिमा की बात की और ए थीटा एन जो अप्रोक्सीमेटली साइन थीटा के बराबर है, ये देखिए odd multiple of lambda by two, ये टू एन प्लस वन हो जाता है, वहां टू एन माइनस वन था, तो लेमडा बाई, तो लेमडा बाई टू को ऑड मल्टीपल यहां मैक्सिमा दे रहा है। मैं याद करने की आपको ट्रिक बता रहा हूं, इंटरफेरेंस का उल्टा फॉर्मूला। इंटरफेरेंस में जहां मैक्सिमम हो रहा था even multiple of lambda by two, यहां पता लगा odd multiple of lambda by two maxima हो रहा है in case of district, in case of diffraction. तो two n plus one lambda upon two A, और एनथ मिनिमा की बात करेंगे तो थीटा की वैल्यू आ जाएगी देखिए even multiple of lambda by two, ये लेमडा बाई टू का इवन मल्टीपल यानी n lambda upon A, one two three four lambda की वैल्यू यहां पुट कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूले जो भी दो तीन है इसको पकड़ के याद रखें और काम करें। दूसरी बात देखते हैं आगे, देखिए इसका intensity graph, this is very important.
मैंने जैसे आपको बताया था कि इसमें जो ब्राइट, जो सेंट्रल फ्रिंज होती है उसकी ब्राइटनेस काफी ज्यादा होती है, और जैसे ही नेक्स्ट सेकेंडरी मैक्सिमा आते हैं, इसे बोलते हैं सेकेंडरी मैक्सिमा, प्राइमरी मैक्सिमा या सेंट्रल वाले को मैक्सिमा, उसके अलावा जो मैक्सिमा बनते हैं उनको बोलते हैं सेकेंडरी मैक्सिमा, क्योंकि जो ब्राइट फ्रिंज बन रही है सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज, उसका बिहेवियर बाकियों से अलग रहता है। किस सेंस में? ब्राइटनेस काफी ज्यादा होती है और चौड़ाई बाकियों से डबल रहती है। देखिएगा तो ये देखिए यहाँ पे आपको काफी इंटेंसिटी मिली, बाकी की क-, बहुत तेजी से कम होती चली गई। तो ये इंटेंसिटी ग्राफ होता है इन केस ऑफ डिफ्रैक्शन। और इंटरफेरेंस के लिए मैंने दिखाया था वहां इंटेंसिटी सभी फ्रिंजेस की सेम हुआ करती थी, यहां सेम नहीं है, सबकी अलग-अलग इंटेंसिटी है, गिरती चली जा रही है बहुत तेजी से, थोड़ी ही दूर जाने पर सब एक जैसा दिखने लगता है, या फ्रिंजेस दिखती नहीं है। अब ये एंगुलर विड्थ है सेंट्रल मैक्सिमा की। सेंट्रल मैक्सिमा की एंगुलर विड्थ का मतलब है, ये देखिए, ये जो ये बीच से बात करें तो थीटा थीटा यानी टू थीटा। एंगुलर का मतलब है कि कितना आप ऐसे बैठे हैं और ऐसे बन रहा तो ये एंगल मिला दीजिए ऐसे, ठीक। तो बीच में टू थीटा जो आ रहा है वो आपकी एंगुलर विड्थ है। उस एंगुलर विड्थ का जो वैल्यू आएगा टू थीटा, वो है two lambda upon A. This is the angular width of central bright fringe. और जो सेकेंडरी होते हैं, लीनियर विड्थ बात करें सेंटर का, तो बी नॉट की वैल्यू हो जाती है two D lambda upon A. Linear width का मतलब होता है स्क्रीन पर जो चौड़ाई दिख रही है सेंट्रल मैक्सिमा की, स्क्रीन के ऊपर जितनी चौड़ी दिख रही है ब्राइट फ्रिंज, उसकी चौड़ाई, उसे बोलते हैं लीनियर विड्थ। तो वो है आपका two D lambda upon D A. Lambda सब पता है, ए है अपर्चर ऑफ द स्लिट। आगे बात करें इसका फर्क और सेकंड, सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज और सेकेंडरी ब्राइट फ्रिंज का फर्क देख लेते हैं। तो देखिए सेकेंडरी मैक्सिमा सेंट्रल ब्राइट के अलावा डी लैम्डा अपॉन ए और जो सेंट्रल मैक्सिमा ये इसका डबल है। फॉर्मूले में दिख रहा है हमको कि जो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज है उसकी चौड़ाई हमारी सेकेंडरी मैक्सिमा से डबल होती है। इंटरफेरेंस में सब सेम होती थी, यहां पर चौड़ाई बीच वाली जो सेंट्रल ब्राइट है वो डबल है, बाकी सब उसकी आधी है, मतलब वो डबल है तो बाकी आधी है, आ, बाकी सब सेम है। लेकिन जो आधी हो गई तो सेकेंडरी मैक्सिमा या थर्सरी, थर्डरी, टर्शरी मैक्सिमा इन सब की सेम होएँगी, लेकिन सेंट्रल ब्राइट की डबल है। और central maxima diffraction pattern twice होती है, जैसा आप इसमें देख पाए होंगे। अब इसका एक फाइनली सवाल है जो हम लोग यहां लगा लेते हैं, ये जिससे कि हमें थोड़ा अंदाजा भी हो जाए। लिखा है a parallel beam of light of wavelength 600 nanometre is incident normally on a slit of width A. If the distance between the slit and the screen is 0.8.
इस स्लिट और स्क्रीन के बीच का डिस्टेंस यानी कैपिटल डी की बात ये कर रहे हैं, पॉइंट एट है। मैं लिख भी लूं यहां, लैम्डा दिया गया है 600 नैनोमीटर, डी दे रखा है point eight metre, and the distance of second order maxima, जो सेकंड ऑर्डर मैक्सिमा है वो सेंटर से दे रखा है डेढ़ मिलीमीटर। तो मैं यहां पर एक्शन लिख देता हूं डेढ़ मिलीमीटर, इसको बाकी हम लोग चेंज कर देंगे मीटर में, टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। कैलकुलेट द विड्थ, ए हमको कैलकुलेट करना है। तो देखिए मैक्सिमा बोला है ना, सेकंड ऑर्डर मैक्सिमा क्या होता है, एक्शन इंटरफेरेंस का उल्टा, two N plus one lambda upon two A, two से चाहो तो डिवाइड कर दो तो एन प्लस हाफ हो जाएगा लैम्डा अपॉन ए, हमको ए चाहिए तो N plus half lambda upon X N, बिल्कुल ठीक तरीके से जा रहे हैं। सेकंड की बात थी तो टू पुट कर दो एन की जगह, टू प्लस हाफ लैम्डा की बात की, कुछ छूट तो नहीं रहा है, लैम्डा डी छूट रहा है यहां, तो यहां पर, अ, लैम्डा की बात की तो 600 नैनोमीटर था, तो 600 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन, कैपिटल डी की वैल्यू है 0.8 अपॉन एक्सएन, और एक्सएन की दूरी कितनी है यहां पर 1.5 इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। अब इसको कैलकुलेट कर डालिए, जब आप कैलकुलेट करेंगे तो 0.8 एम एम आंसर आ जाएगा। सावधानी से इसको कैलकुलेट कर लीजिए। करने का तरीका बिल्कुल ऐसा ही होगा, ऐसा सवाल टपकता रहता है, ये भी आया हुआ सवाल है, तो इसको आप नोट कर लीजिए। अब इसका जो अगला टॉपिक है, last but not the least, है ना, वो है इंटरफेरेंस और डिफ्रैक्शन पैटर्न का फर्क, difference between interference and diffraction, ये पूछा बहुत जाता है। तो देखिए मैंने टेबल बना दी है। इंटरफेरेंस क्या है? It is the result of superposition of secondary waves starting from two different wave fronts originating from the coherent source. आपको मालूम है कि यहाँ पे दो सोर्सेज हुआ करते थे, वो आपस में जाकर भिड़ते थे और इंटरफेरेंस होता था। यहां पर क्या है, it is the result of superposition of secondary waves starting from different parts of the same wave front. एक ही स्लिट है, एक स्लिट में जो डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हैं वो इंटरैक्ट करके आपको बनाते हैं diffraction. All bright and dark fringe are equal width, सभी की ब्राइट और डार्क फ्रिंज इक्वल विड्थ की थी, यहां पर इक्वल विड्थ की नहीं थी, सेंट्रल वाली डबल थी। तो thus width of the central bright fringe is twice the width of any secondary maximum, आप समझ गए। All bright fringe of same intensity, यहां पर सेम इंटेंसिटी नहीं थी, जैसे ही आगे बढ़ते बहुत तेजी से इंटेंसिटी गिरती थी। Regions of dark fringe are perfectly dark, यहां परफेक्टली डार्क होता है इंटरफेरेंस में, यहां परफेक्टली डार्क नहीं मिलता डिफ्रैक्शन में।
At an angle of lambda by d we get a bright fringe in the interference pattern of two narrow slits separated by a distance d. और यहाँ क्या है, at an angle of lambda by a we get the first dark fringe in the diffraction pattern. ये मैंने आपको समझाया था ना फॉर्मूला कि एक दूसरे से उल्टे होते हैं। याद करिए कि जहां पे ब्राइट इंटरफेरेंस हो रहा था जो कि था even multiple of lambda by 2, यहां odd multiple of lambda by 2, वो चीज यहां पर आती है। तो ये पूरी चीज कंप्लीट हो जाती है, इसको नोट कर लीजिए आप। तो बच्चों उम्मीद है इसको आप नोट कर पाए होंगे। फिजिक्स आसान भाषा में सीखना चाहते हैं, वीडियो देखकर न्यूमेरिकल निकालने की चाहत है, झट से Arvind Academy चैनल को Subscribe कर लीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट। अगर वीडियो ये पसंद आया है तो लाइक और शेयर कीजिएगा, और पसंद आने पर Arvind Academy चैनल को तो Subscribe करेंगे ही आप। इसका अगर प्रेजेंटेशन चाहिए आपको, पीडीएफ चाहिए तो Arvind Academy Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पीडीएफ मिल जाएगा। मैं साथ में All Video Library का भी लिंक लगा रहा हूं डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करके जो भी वीडियो देखना चाहें अपनी इच्छा अनुसार वो देख सकते हैं, और ये भी देख सकते हैं कि अरविंद सर कौन-कौन सी सीरीज आपको लाके दे रहे हैं, क्या-क्या बेनिफिशियल है। Thank you very much, wish you all the best.